हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। I Ashutosh welcome you to the digital platform of Winsome International School. My dear students, आज हम पढ़ रहे हैं आपकी प्यारी सी बुक Flamingo का चैप्टर नंबर सिक्स। इस चैप्टर का नाम है Poets and Pancakes. Poets and Pancakes. अब पोएट्स वर्ड का तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, आप बचपन से इंग्लिश पढ़ते आ रहे हैं और इंग्लिश पढ़ते पढ़ते आपने अगर पोम्स ना पढ़ी हो ऐसा हो नहीं सकता। और बस इन्हीं पोम्स को जो लिखने वाले होते हैं उनको क्या कहते हैं अपन? पोएट्स कहते हैं। हिंदी में इसे कह सकते हैं कवि। दूसरी तरफ एंड के बाद में ये जो वर्ड लिखा है पैनकेक्स, ये शायद आपको पच भी नहीं रहा होगा। कई बार तो बच्चे इसको पढ़ के सोचते हैं कि सर ये सही स्पेलिंग लिखी है कुछ और है, क्योंकि पैनकेक एक खाने की चीज होती है और पोएट्स बहुत अच्छी अच्छी चीजों की बातें करते हैं, लेकिन खाने की चीजों के बारे में वैसे भी बात कम करते हैं और कहीं ना कहीं मैं कहूँगा इससे एक जुड़ाव कम ही दिखता है। बट आप घबराइएगा नहीं, मैं आपको एक मिनट में अंदर समझा देता हूँ ये क्या यहाँ पर हो रहा है। एक्चुअली इस स्टोरी के अंदर आप इस चैप्टर में देखेंगे एक आपको स्टोरी दिखेगी या एक विजुअल बताया जाएगा एक जगह का, और ये जो जगह है ये एक स्टूडियो है, फिल्म स्टूडियो है आप मान सकते हैं जिसको। स्टूडियो में जैसे एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं, आप जानते हैं कई बार मेकअप होता है। हो सकता है आपने भी आपने कभी एनुअल फंक्शन में किसी चीज को इनेक्ट किया होगा तो मेकअप आपका होगा। और मेकअप करते समय, ये थोड़ा सा पुरानी स्टोरी है, उस समय मेकअप की या जो अपन मेकअप वगैरह करते हैं उसकी एक बहुत अच्छी ब्रांड हुआ करती थी, क्या? पैनकेक। तो पोएट्स जो कि एक अच्छा कंटेंट देते हैं किसी भी ड्रामा को बनाने के लिए, और पैनकेक्स जो एक्ट्रेसेस के मुंह पे वो जो पाउडर वगैरह लगाया जाता है और पैनकेक जो, जो है उसकी एक ब्रांड का नाम है। तो ये इस चैप्टर का नाम है। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें आपको बता दूं। ये अभी अपन अबाउट द author तो पढ़ ही लेंगे, इसको पढ़ लेने के बाद में मुझे लगता है आपको कुछ में कुछ चीजें बतानी चाहिए। पहले आइए पढ़ते हैं। अशोका मित्रन, ये जो है हमारे author है, इनका नाम है अशोका मित्रन। ये 1931 से 2017 तक जिए हैं जी। ये एक तमिल राइटर है। तमिल राइटर मतलब तमिलनाडु से या फिर अपने साउथ रीजन से बिलोंग करते हैं। Recounts his years at Gemini, uh, sorry, at Gemini Studios. जैसा कि मैंने कहा जेमिनी स्टूडियोज, स्टूडियो की ये बात चल रही है यहाँ पे, जहाँ पे शूटिंग वगैरह होती है बच्चों। भाई पहले क्या होता था कि जैसे अच्छे इस तरह के कैमराज वगैरह नहीं होते थे जहाँ आउटडोर शूटिंग हो सके और आ, मतलब बहुत प्रॉपर अपन अच्छे से शूट कर सके। तो पहले स्टूडियोज वगैरह में ही क्या निर्भरता रहती थी शूट करने को लेकर किसी भी ड्रामा या मूवी वगैरह को। जेमिनी स्टूडियोज करके एक जगह है, ये कहते हैं ये एक तमिल राइटर है जो रिकाउंट करते हैं अपने सालों को जेमिनी स्टूडियोज के अंदर। रिकाउंट का मतलब बच्चों यहाँ पे रिमेम्बर ही है, सिंपली याद करना।
In his book My Years with Boss, इनकी जो किताब थी जिसका नाम क्या था, माई इयर्स विद बॉस, इस किताब के नाम को यहाँ पे मेंशन किया गया और इसके अंदर जो है वो जेमिनी स्टूडियोज के अंदर उनकी जो लाइफ रही उसके बारे में ये बताते हैं। Which talks of the influence of movies on every aspect of life in India. ये जो किताब है ये बताती है कि जो मूवीज होती हैं हमारे इंडिया में उनका क्या प्रभाव, इन्फ्लुएंस का अर्थ क्या था बच्चों, प्रभाव, उनका क्या प्रभाव पड़ता है on every aspect of, uh, aspect of life in India. India में जो जीवन है उसके हर एक पहलू पर, एस्पेक्ट का अर्थ होता है बच्चों पहलू, हर एक पहलू पर, हर एक पार्ट पर, uh, जो अपनी लाइफ का होता है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है मूवीज का, ये इन्होंने अपनी बुक में बताया। The Gemini Studios located in Chennai, ये कहाँ है जी, चेन्नई में है। Was set up in 1940, 1940 में बनाया गया था। It was one of the most influential film producing organizations of India. ये इंडिया के सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल फिल्म प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनाइजेशंस में से एक था। In the early days of Indian film making, जो इंडियन फिल्म मेकिंग के जो अर्ली डेज थे यानी कि स्टार्टिंग के दिन थे, उसमें सबसे आप कह सकते हैं कि ये फेमस जगहों में से एक थी। Its founder was S S Vasan. तो फाउंडर का नाम भी बताया गया अभी स्टूडियो के कौन है, S S Vasan. The duty of Ashokamitran, जो कि ऑथर हैं, ध्यान रखें। The duty of Ashokamitran in Gemini Studios was to cut out newspaper clippings on a wide variety of subjects. इनका काम क्या था, ये सिर्फ न्यूज़पेपर में से क्या करते थे, कुछ क्लिपिंग्स जो है वो निकालते थे, जिसमें जो इनका सब्जेक्ट था वो कुछ भी हो सकता था, बहुत बड़ी वैरायटी थी, मतलब कुछ भी, बहुत सारी चीजों पे वो क्या क्लिपिंग्स निकालते थे न्यूज़ पेपर में से एंड स्टोर देम, और उनको स्टोर करते थे किसमें, फाइल्स के अंदर। ये अशोका मित्रन जी का काम था भाई कि न्यूज़पेपर आया तो जो भी काम की चीजें न्यूज़पेपर में से उनकी कटिंग्स निकाल के रख ली। Many of these had to be written out by hand, इनमें से कई उनको तो हाथ से लिखना पड़ता था। Although he performed an insignificant function, he was the mo- most well informed of all the members of the Gemini family. Gemini family तो आप समझ ही गए होंगे, स्टूडियो के अंदर जो पूरा स्टाफ है उसकी बात हो रही है यहाँ पे, कि हालांकि वो एक बहुत ही इनसिग्निफिकेंट काम किया करते थे। इनसिग्निफिकेंट का अर्थ हो गया बच्चों अनइम्पॉर्टेंट, जिसका कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं। He was the most well informed of all the members of Gemini family. आप समझ ही गए होंगे कि हालांकि वो एक बहुत ही अनइम्पॉर्टेंट सा काम करते थे, लेकिन जेमिनी फैमिली के वो सबसे ज्यादा इन्फॉर्म्ड आदमी थे, यानी कि सबसे ज्यादा सूचना इन्हीं को ही मिलती थी, सबसे ज्यादा चीजें इन्हीं को ही पता थी। The following is an excerpt from his book. ये जो अब हम आगे पढ़ रहे हैं अपना चैप्टर, वो इनकी बुक का एक हिस्सा है।
और जो बुक का नाम है वो लिखा हुआ है माई ईयर्स विद बॉस। तो थोड़ा बहुत आपको बच्चों जो है स्टोरी के बारे में आइडिया मिला होगा कि एक जेमिनी स्टूडियो नाम की जगह है, वहाँ पे ऑथर जिनका नाम है अशोका मित्रन, वो खुद एक यहाँ पे अपन कह सकते हैं इस जगह के या स्टोरी के करेक्टर है। वैसे ऑफ कोर्स ये फिक्शन नहीं है, रियल लाइफ बात है, तो अपन कहेंगे कि करेक्टर एक बार के लिए बोलने में कोई इशू नहीं है अपने को भी। और, और भी लोग होंगे तो उनके बारे में अपन पढ़ेंगे, यहाँ पे कौन-कौन यहाँ पे लोग हैं उनके बारे में बातचीत की जाएगी। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे ना स्टोरी के स्टार्ट में, इस चैप्टर के स्टार्ट में ना थोड़ा सा बिवेयर करना चाहता हूँ। स्टोरी में ना थोड़ा कंफ्यूजन होता है बच्चों को। मैंने देखा है कि बच्चे जब आमतौर पर इस स्टोरी को पढ़ते हैं, बहुत ही मजेदार कहानी है, अच्छी कहानी है, काफी कुछ सीखने को मिलता है उनको इसमें से। लेकिन स्टोरी में क्या है कि ना जो स्टोरी लाइन होती है, मतलब जो कंटिन्यूटी है ना, वो ऐसी देखने को मिलती नहीं है। इसमें कई चीजें क्या है, अचानक से कुछ और ही चालू हो जाता है, तो वो थोड़ा सा ये जो अनएम्बिगुअस वे में जाती है स्टोरी, इसको पकड़ के रखना, आप थोड़ा सा अपना फोकस बनाए रखना, चीजें जरूर समझ में आएंगी। It can be called a tough chapter, but हम है ना आइए करते हैं। Pancake was the brand name of the makeup material. खत्म। आगे समझ में पैनकेक क्या होता है? ये देखो, ये क्या है, ये एक ब्रांड नेम है एक मेकअप, मेकअप मटेरियल का। That Gemini Studios bought in truck loads. तो जेमिनी स्टूडियो वाले जो हैं वो ट्रक लोड्स में खरीदते थे, यानी कि ट्रक भर भर के खरीदते थे। Greta Garbo must have used it, Miss Gohar must have used it, Vyjayanthimala must also have used it, but Rati Agnihotri may not have even heard of it. The makeup department of Gemini Studio was in the upstairs of a building that was believed to have been Robert Clive's stables. मैं एक बार के लिए पहली वाली जो लाइन है उस पर चलता हूँ कि ग्रेटा गार्बो ने जरूर इसको यूज किया होगा, मिस गौहर ने जरूर इसको यूज किया होगा, वैजयंतीमाला ने इसको जरूर यूज किया होगा। यहाँ इन बड़े-बड़े फिल्म स्टार्स का नाम लेकर ये बताया जा रहा है कि इनके समय में जितने लोग थे, इनके समय में वैजयंतीमाला जी का नाम तो आपने सुना ही होगा, इंडियन एक्ट्रेस थे बहुत बड़े, इनके समय में जो लोग थे उन्होंने तो इसको यूज किया, लेकिन रति अग्निहोत्री यानी कि एक टाइम बाद की कोई जो एक्ट्रेस होंगी उन्होंने इन इसको यूज नहीं किया, उन्होंने शायद सुना भी नहीं होगा। इससे ये समझ में आता है कि पैनकेक एक समय पे तो बहुत बड़ी ब्रांड हुआ करती थी जिसके ट्रक लोड खरीदे जाते थे स्टूडियोज वगैरह के अंदर, और जेमिनी स्टूडियो में भी इसको खरीदते ही थे। तो सभी जो मतलब एक्ट्रेसेस वगैरह जिनके बारे में बात की जा रही है उन्होंने यूज किया है। लेकिन लगता है एक सर्टेन टाइम के बाद में ये, ये ब्रांड लगता है बिल्कुल ही गायब हो गया। तभी जो अगले जनरेशन के या कुछ जनरेशन बाद के जो एक्ट्रेस हैं उन्होंने सुना तक नहीं है इसके बारे में। ये पॉइंट समझना बच्चों आप। फिर आगे बढ़ते हैं, आप देखें।
आ, ये कहा जा रहा है कि ये जो मेकअप डिपार्टमेंट था जेमिनी स्टूडियो का, जेमिनी स्टूडियो के अंदर मेकअप इतनी बड़ी चीज थी, इसका एक डिपार्टमेंट था। और ये डिपार्टमेंट कहाँ था? ये सीढ़ियां चढ़ के ऊपर था एक बिल्डिंग के, जो ये जो बिल्डिंग है क्या मानी जाती थी? रॉबर्ट क्लाइव की स्टेबल्स। रॉबर्ट क्लाइव जो है वो अंग्रेजों में एक बहुत बड़े अफसर अपन कह सकते हैं, वाइसराय टाइप के बहुत बड़े औहदे के पर्सन थे, जिन्होंने लगभग पूरे इंडिया को एक तरीके से रूल करते थे, उनमें से एक थे। और उनके स्टेबल्स, स्टेबल्स मतलब जहां पे घोड़ों को रखा जाता है, घोड़ों को रखने की जगह को अपन कहते हैं स्टेबल। घोड़ों को रखने जगह, घोड़ों को रखने की जगह होती है, उनको कहते हैं स्टेबल। तो कहना कि एक टाइम पे माना जाता है कि घोड़ों को रखने की जगह हुआ करती थी, और अभी उसके ऊपर जो है इनका मेकअप डिपार्टमेंट था। अब ये देखिए जी, ग्रेटा गार्बो कौन है? ये एक स्वीडिश एक्ट्रेस है जिन्होंने 1954 में she received an honorary Oscar for her unforgettable screen performances. तो उनको ऑनररी ऑस्कर मिल चुका है। इनको जी, ग्रेटा गार्बो को। और क्या इनके लिए लिखा है जी? The Guinness Book of World Records named her the most beautiful woman who ever lived. सबसे सुंदर महिला के रूप में उनको माना जाता है। She was also voted the best silent actress of the country. वो अपनी कंट्री के सबसे, अ, बढ़िया साइलेंट एक्ट्रेस, यानी कि जो बोल के एक्टिंग नहीं करते, माना जाता है इनको। उसके बाद वैजयंती माला जी के बारे में बात करते हैं। An Indian actress whose performance was widely appreciated by Bimal Roy's Devdas. Devdas नाम की जो मूवी में वैजयंती माला जी का जो काम है उसको बहुत बड़े स्तर पे क्या है जी, अप्रिशिएट किया जाता है। इंडियन एक्ट्रेस हैं। उसके बाद में she won 3 best actress awards for her acting. वो अपनी एक्टिंग के लिए 3 बार बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड जीत चुके थे। She is now an active politician. अब जो है वो क्या है, एक एक्टिव पॉलिटिशियन है। स्टोरी को लिखे जाने के टाइम की बात हो रही है, ठीक है। A dozen other buildings in the city are said to have been his residence. भाई और जो खूब सारी जो बिल्डिंग्स हैं वो क्या इसके रेजिडेंस के नाम पे जानी जाती थी। ये रॉबर्ट क्लाइव जी के बारे में कंटिन्यू करने वाले। और his brief life and even briefer stay in Madras, उनकी छोटी लाइफ और उससे भी छोटा जो उनका स्टे था मद्रास के अंदर, उसके लिए कहा जा सकता है Robert Clive seems to have done a lot of moving. Robert Clive जो है उन्होंने बहुत मूविंग की, मतलब इधर से उधर बहुत गए वो। Besides fighting some impossible battles, uh, in remote corners of India.
मतलब एक तो वो फाइटिंग वगैरह तो करते ही थे, इम्पॉसिबल बैटल्स की फाइटिंग वगैरह तो वो करते ही थे इंडिया के रिमोट कॉर्नर्स के अंदर, उसके अलावा वो इधर उधर भी बहुत ज्यादा घूमते थे, ये अपन कहना चाहते हैं रॉबर्ट क्लाइव के बारे में। मतलब बंदा शांति से नहीं बैठता था। And marrying a maiden in Saint Mary's Church in Fort Saint George in Madras. तो भाई एक जगह का नाम बताया गया है, इस जगह के अंदर इन्होंने मैरी किया एक मेडन को, यानी एक कुंवारी लड़की को, ये अपन कहना चाहते हैं। The makeup room had the look of a hair cutting salon. ये जो मेकअप रूम था, जो अपन बताना चाह रहे हैं कि रॉबर्ट क्लाइव जी के स्टेबल के ऊपर था, इसका जो लुक था वो एक सैलून के जैसा था। सैलून जहाँ पे आपने देखा होगा ये बाल की कटिंग वगैरह अपन कराने के लिए जाते हैं उस जगह के जैसा। With lights at all angles around half a dozen large mirrors. भाई जैसे अपन कह सकते हैं कि जो लाइट्स थी वहां पे उस सैलून के अंदर, वो मिरर के मतलब लगभग पूरे एरिया में लगभग लगभग हाफ अ डजन मतलब छह के आसपास लाइट्स अपन कह सकते हैं कि हर एंगल में थी। जैसे मान लीजिए कि मिरर है ऐसे ही, तो ये हाफ डजन का मतलब लगभग छह लाइट्स होगी, तो एक लाइट इधर होगी, एक लाइट इधर होगी, एक लाइट इधर होगी, एक इधर, एक इधर और एक इधर, मान लीजिए इस तरीके से। तो मिरर के हर एंगल पे बोलना चाह रहे हैं, देखिए एट ऑल एंगल्स, सारे एंगल्स पे एक लाइट थी भी। They were all, uh, they were all incandescent lights, so you can imagine the fiery misery of those subjected to makeup. ये कह रहे हैं कि यहाँ पे ये जो इनकैंडेसेंट लाइट जो हैं बच्चों, इनकैंडेसेंट का अर्थ हो गया टू ब्राइट, जो बहुत ज्यादा क्या हो, ब्राइट हो। जो बहुत ज्यादा ब्राइट्स थी, इन ये इनके बारे में कहते हैं कि ये जो बहुत ज्यादा लाइट्स थी यहाँ पे, इनसे आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितनी बुरी हालत होती होगी उन लोगों की जिनका मेकअप होता था। दो सब्जेक्टेड टू मेकअप का मतलब जिनके साथ में ये घटना होनी है। सब्जेक्टेड टू का अर्थ होता है किसी के साथ जब कोई एक्शन होना है तो उसको सब्जेक्टेड टू करके वो एक्शन यहाँ पे लिख दिया जाता है। अब मेकअप जिनका होना है उनके साथ उनकी जो है क्या बुरी हालत होती होगी यहाँ पे। मिजरी का अर्थ बच्चों जो है वो बुरी हालत होता है, ठीक है। तो क्या बुरी हालत होती होगी आप खुद इमेजिन करके देखो। आपको मान लीजिए मिरर के सामने बिठाया जाए, आपको लगेगा अच्छी बात है, चलो मिरर में मेरा मेकअप होएगा वगैरह, जो भी आप सैलून जाते हो, बाल कटाने जाते हो, मिरर के सामने बैठते हो। लेकिन अगर वहाँ ऐसे लाइट्स हो इतनी सारी, तो आप भी थोड़ा परेशान हो जाओगे कुछ देर बाद में। और अच्छा ये टाइम भी देखो 1954 के आसपास का है, जहाँ पे अपन कह रहे हैं 1940 के आसपास का है, सॉरी, जहाँ पे अपन कह रहे हैं कि लाइट्स है तो लाइट्स पहले हीट भी एमिट करती थी, तो हीट और वहां पे हो जाया करती थी। और गर्मी के दिनों में क्या ही होता होगा सोचो। चेन्नई कोई जगह भी ऐसी नहीं है जहाँ पे कोई सर्दी वगैरह पड़ती हो। The makeup department was first headed by a Bengali.
Who became too big for a studio and left. ये जो मेकअप डिपार्टमेंट है, ये सबसे पहले हेड किया गया एक बंगाली के द्वारा, जो बहुत बड़ा था भाई साहब स्टूडियो के लिए, और इसीलिए वो चला गया। He was succeeded by a Maharashtrian. देखो भाई, सक्सीडेड बाय का अर्थ होता है जब किसी की गद्दी पे कोई दूसरा पर्सन आके बैठ जाता है, ठीक है ना। तो जो पर्सन आ गया है वो बाय के बाद में लिख दिया जाता है। तो एक महाराष्ट्रियन जो है आ गया भाई उसके बाद में। Who was assisted by a Dharwad Kannadiga, जो किसके द्वारा असिस्ट किया जा रहा था, एक धारवाड़ कन्नाडिगा। भाई धारवाड़ कन्नाडिगा का मीनिंग अगर आपको ना समझ में आ रहा बच्चों, तो ये वन सेकेंड एक अपन ऐसे कह सकते हैं, साउथ में जो लोग होते हैं, साउथ में जो लोग होते हैं उनकी जो कास्ट वगैरह हो गई, तो उनमें से कोई एक ये कास्ट है, ठीक है। तो महाराष्ट्रियन है और असिस्ट किया जा रहा है एक साउथ इंडियन के द्वारा। एंड आंध्रा, देखो आगे दे ही दिया एक आंध्रा। अब मद्रास इंडियन क्रिश्चियन, भाई ये क्या है, एक मद्रास में रहने वाला इंडियन क्रिश्चियन है। एंड एंग्लो बर्मिस, एक अंग्रेज जो बर्मा का है। And the usual local Tamils, और यूजुअल लोकल तमिल्स जो है वो भी वहां पे थे। मतलब अपन कह रहे हैं कि ये जो हमारे महाराष्ट्रियन थे, इनको लगभग पूरे देश में जितने तरह के लोग हो सकते हैं वो सब असिस्ट कर रहे थे। एक धारवाड़ कर्नाटका, एक आंध्रा का रहने वाला, एक मद्रास का क्रिश्चियन, एक एंग्लो बर्मिस, एक और यूजुअल लोकल तमिल्स तो थे ही वहां पे, चेन्नई की बात हो रही है। सारे लोग जो है वो क्या करते थे जी, वो असिस्ट करते थे इसको, ये अपना जो महाराष्ट्रियन है। ऑल दिस शोज, ये सब कुछ शो करता है that there was a great deal of national integration long before AIR. अपन कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा यहाँ पे जो है नेशनल इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का मतलब होता है बच्चों साथ में मिलकर रहना एक तरीके से। यहाँ पे एक नेशनल तौर पे इतने सारे तरह के लोग यहाँ पे एक साथ में रह रहे थे, तो हम कह सकते हैं बहुत बड़ी इंटीग्रेशन यहाँ, यहाँ पे हो रही थी एआईआर से पहले। और दूरदर्शन के बारे में और देखो क्या लिखा है, and Doordarshan began broadcasting programmes on national integration. अच्छा, यहाँ पे ये कहने की बात हो रही है कि भाई दूरदर्शन ने ये काम जब किया नेशनल इंटीग्रेशन पे जो शो उन्होंने चलाए, या ऑल इंडिया रेडियो, एआईआर का अर्थ है ऑल इंडिया रेडियो ने जब नेशनल इंटीग्रेशन पे जो शो वगैरह चलाए, उससे पहले ही यहाँ पे जो है क्या हो रहा था, उससे बहुत पहले यहाँ पे क्या हो रहा था, नेशनल इंटीग्रेशन हो चुका था, यानी कि लोग आपस में जुड़ गए थे, ये यहाँ पे अपन कहना चाह रहे हैं। आगे देखते हैं, this gang of nationally integrated makeup man. देखो कितनी बढ़िया ह्यूमरस लैंग्वेज यूज की है। दिस गैंग, गैंग का मतलब यहाँ पे वैसे ऑफ कोर्स वो गैंग नहीं है जो आप सोच रहे हो, यहाँ पे ग्रुप है, बट ग्रुप को गैंग बोल के यहाँ पे थोड़ा सा अपना यहाँ पे ह्यूमरस वे में इसको बताया हमारे author ने। This gang of nationally integrated, राष्ट्र, राष्ट्र रूप से इंटीग्रेटेड जुड़े हुए लोगों की ये जो गैंग थी, मेकअप मैन और मेकअप वाले आदमी थे ये सारे के सारे, could turn any decent looking person into a hideous crimson hued monster with the help of truckloads of pancake. ये कहते हैं कि ये किसी भी एक अच्छे दिखने वाले पर्सन को एक भद्दे, हिडियस का अर्थ क्या होता है, भद्दे, क्रिम्सन ह्यूड, क्रिम्सन ह्यूड मतलब, क्रिम्सन ह्यूड मतलब बच्चों जैसे मॉन्स्टर को ले लेते पहले तो वर्ड को, क्रिम्सन ह्यूज्ड मॉन्स्टर मतलब जिसके बहुत बुरे फीचर्स हैं चेहरे पे या फिर पूरी बॉडी पे, वैसे और भद्दे एक मॉन्स्टर के अंदर बदल सकते थे ये लोग। किसको? एक डिसेंट लुकिंग पर्सन को। कौन लोग? ये मेकअप मैन जो थे। किसकी मदद से? With the help of truck loads of pancake. वो जो मेकअप का मटेरियल था पैनकेक, उसकी मदद से एक नॉर्मल से इंसान को ये पता नहीं क्या शैतान बना सकते थे, ये ऑलमोस्ट यहाँ बोलने की कोशिश हो रही है। And a number of other locally made potions and lotions, और भी दूसरी चीजें थी पैनकेक्स के अलावा जिनको पोशंस और लोशंस बोल दिया गया यहाँ पे। लोशन तो आप सुनते ही हो अपन, जैसे हाथ पैर पे जो लगाते हैं लोशन वैसा। तो इन क्रीमों की मदद से और पैनकेक की मदद से एक नॉर्मल से दिखने वाले इंसान को ये एकदम बिल्कुल भद्दा और बुरा एक मॉन्स्टर बना दिया करते थे ये जो हमारे मेकअप मैन थे सारे के सारे इस डिपार्टमेंट के अंदर। तो यहाँ तक की जो स्टोरी है आपको थोड़ा बहुत कुछ पिक्चराइजेशन आपने किया होगा बच्चों। इस स्टोरी के अंदर हमने एक स्टूडियो की बात की है, स्टूडियो के अंदर एक मेकअप का डिपार्टमेंट है अलग से ही पूरा, और उसमें एक महाराष्ट्रियन है जो इनको हेड कर रहा है, और उसमें बहुत इंडिया के अलग-अलग पार्ट से लोग हैं जो इसको असिस्ट कर रहे हैं और जो किसी भी डिसेंट मैन को एक भद्दा मॉन्स्टर बना सकते हैं। ह्यूमरस वे में ये लैंग्वेज चल रही है अपनी, आओ आगे देखते हैं। Those were the days of mainly indoor shooting. ऐसे दिन थे जी इंडोर शूटिंग के, जहाँ पे मेनली अपन क्या है इंडोर में ही शूटिंग किया करते थे, ऐसे वो दिन थे। And only 5% of the film was shot outdoors, और सिर्फ फिल्म का पाँच प्रतिशत, प्रतिशत, सॉरी, प्रतिशत हिस्सा जो है वो आउटडोर्स यानी कि बाहर क्या किया जाता था, शूट किया जाता था। I suppose the sets and studio lights needed the girls and boys to be made to look ugly in order to look presentable in the movie. ये कहते हैं कि मेरा मानना है कि जो सेट्स और स्टूडियोज जो थे उनकी जो लाइट्स थी वो क्या करती थी, उनको क्या करना होता था, जो गर्ल्स और बॉयज हैं उनको अगली दिखाना होता था, to be made to look ugly in order to look presentable in the movie. Movie के अंदर उनको प्रेजेंटेबल दिखाने के लिए। यानी हम ना यहाँ क्लियरली मान सकते हैं कि हमारे जो ऑथर हैं वो मेकअप के कोई बहुत अच्छे बड़े फैन नहीं है। वो मेकअप को सिंपली समझते हैं कि इंसान को एक मॉन्स्टर या भूत बनाने वाला काम करता है क्या मेकअप। अभी अपन ये बोल रहे हैं कि गर्ल्स और बॉयज को जो है, अ, क्या कहते हैं लाइट्स हो गई या फिर ये जो मेकअप वगैरह है ये क्या करते थे, अगली दिखाने के लिए किया जाता था ताकि वो प्रेजेंटेबल लगे मूवी के अंदर, यानी कि उनको प्रेजेंट, अ, किया जा रहा है, एकदम दिखाया जा रहा है, तो शोकेस करने में वो नोटिसेबल हो। A strict hierarchy was maintained in the makeup department. एक स्ट्रिक्ट हायरार्की चलती थी भाई मेकअप डिपार्टमेंट के अंदर। हायरार्की का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे भाई अगर मान लीजिए, अ, आपने देखा होगा पुलिस के अंदर अपन देखते हैं, एक तो जैसे वो कमिश्नर साहब होते हैं बहुत ऊपर, फिर आप ना कभी कभी ऐसे एसपी का नाम सुनते हैं, है ना? फिर आप कभी कभी जो है इंस्पेक्टर का नाम सुनते हैं, है ना? ये मैं एकदम नॉर्मल जो आप सुनते हो उनका नाम ले रहा हूँ, होते बहुत सारे हैं ऑफकोर्स और फिर आप इनसे नीचे कांस्टेबल का नाम सुनते हैं जो सैनिक टाइप से होते हैं। बच्चों, ये एक क्या बन रहा है? एक ऑर्डर बन रहा है ना, एक क्रम बन रहा है, बस इसी को हायरार्की कहते हैं। हायरार्की कि इसमें एक ऊपर होता है एक पर्सन, उसके अंडर में कुछ लोग होते हैं, उसके अंडर में कुछ और लोग होते हैं। तो ये जो एक सिस्टम होता है, चाहे आप इसको ऐसे लिखो या ऐसे करके भी अपना आप इसको डिनोट कर सकते हो कि ये जो है ऐसे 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 ऐसे, ये ये एक हायरार्की, इसको क्या कहते हैं? हायरार्की। तो ये कहना है कि ऐसा ही जो है एक स्ट्रिक्ट हायरार्की मेंटेन की जाती थी मेकअप डिपार्टमेंट के अंदर। कायदा उसके अंदर एक हेड थे, बताया था ना, एक हेड थे, फिर उनको असिस्ट करने वाले लोग थे। The chief makeup man made the chief actors and actresses ugly. जो चीफ मेकअप मैन थे, यानी जो मेन थे मेकअप मैन, वो क्या करते थे? वो एक्टर और एक्ट्रेसेस को अगली बनाते थे, यानी कि भद्दा बनाते थे। उसके जो सीनियर असिस्टेंट्स थे, द सेकंड हीरो, उनमें जो सेकंड हीरो हुआ करता था उसको सेकंड हीरो हीरोइन को क्या बनाते थे? अगली बनाते थे। और जो जूनियर असिस्टेंट थे वो मेन कॉमेडियन को भद्दा बनाते थे, एंड सो ऑन। ये हम बोलना चाह रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा, अशोका मित्रन जी जो है वो पसंद नहीं करते हैं मेकअप को, मुझे लग रहा है, इसलिए जो चीफ है वो एक्टर एक्ट्रेस को अगली बनाते थे। जो दूसरे नंबर के मतलब जो हीरो वगैरह होता है ना, जैसे हीरो का भाई हो गया या हीरो का कोई दोस्त हो गया, हीरोइन की कोई सहेली हो गई या कॉलेज की दोस्त हो गई, ऐसे करके, तो उनको, उनके लिए कौन होता था? सीनियर असिस्टेंट। और जो मेन कॉमेडियन है उसको आ, क्या कहते हैं, भद्दा बनाने का काम कौन करता था? Junior assistant. And so forth so forth का मतलब और आगे ही ऐसे ऐसे ही होता रहता था। मतलब जितना हल्का रोल है उतने ही हल्के फिर लोग भी हैं मेकअप करने के लिए। ये यहाँ पे मेकअप जो मेकअप डिपार्टमेंट का ये जो हायरार्की है ये इस तरीके से काम करती थी, हमें समझाने की कोशिश की। अब देखते हैं आगे। The players who played the crowd were the responsibility of the office boy. अच्छा, कमाल की बात देख रहे हो कि जो ऐसे प्लेयर्स थे, यानी ऐसे एक्टर्स थे जो क्राउड का काम करते थे, यानी कि बस भीड़ में जो खड़ा होना होता है ना, वो वाले जो एक्टर्स होते हैं, उन उनको उनको क्या किया जाता था, वो जो थे वो रिस्पॉन्सिबिलिटी थे ऑफिस बॉय की। अब ऑफिस बॉय का अर्थ क्या हो गया कि कोई ऐसा पर्सन जो छोटे मोटे काम करता है। अब आप देखते हैं हर ऑफिस के अंदर एक ऑफिस बॉय होता है जिसको बस छोटे मोटे काम करने के लिए रखा जाता है, भाई यहाँ से ये सामान लिया हो आस पास में से, ये छोटे मोटे चीज या फिर सर्व कर दो किसी चीज को वगैरह ऐसे। ये काम ऑफिस बॉय को दिया गया किसका, भाई जो क्राउड को मेकअप जो लगाना है, क्राउड को, कहाँ क्राउड को भी मेकअप लगाया जाता है, तो वो कैसे? Even the makeup department of Gemini studio had an office boy. देखो ब्रैकेट में ये बात लिखी है कि इवन जो मेकअप डिपार्टमेंट था जेमिनी स्टूडियोज, तो बहुत बड़ी बात हो गई, उसका भी सिर्फ एक मेकअप डिपार्टमेंट जो है उसके अंदर एक ऑफिस बॉय अलग से था, मतलब ये अपन कहना चाह रहे हैं। On the days when there was a crowd shooting, ऐसे दिनों में जब एक क्राउड शूटिंग हुआ करती थी, you could see him mixing his paint in a giant vessel. आप उसको देख सकते थे, वो पेंट जो है वो मिला रहा होता था किसके अंदर, एक बड़े जायंट का अर्थ हो गया बड़े और वेसल का अर्थ हो गया बर्तन। एक बड़े बर्तन में वो क्या है कि क्या कर रहा होता था, एक बहुत बड़ा मिक्सचर जो है वो मिला रहा होता था पेंट का। And slap slapping it on the crowd players. और फिर जो क्राउड के जो प्लेयर्स होते थे, यहाँ पे एक्टर्स को प्लेयर्स कहा जा रहा है, क्राउड के जो प्लेयर्स थे उन पे स्लैप कर देता था। स्लैप करने का तो वैसे तो थप्पड़ मारना होता है, आप भी जानते हो, लेकिन यहाँ पे है कि वो फटाफट फटाफट ऐसे करके बस पोत देता था उनको, जो भी वो क्राउड के अंदर जो लोग होते थे, फिर उनसे ही खुद ही करवा लिया करता था। The idea was to close every pore on the surface of the face in the process of applying makeup. मतलब मेकअप का जो आइडिया था कि मेकअप करना क्या है, उसको लेके बस ये बात थी कि जो फेस का सरफेस है उस पे प्रेजेंट हर एक पोर, पोर का तो अर्थ होता है बच्चों छोटे छोटे छेद, जैसे अपने स्किन जो होती है उसमें छोटे छोटे छेद तो होते ही हैं, तो उसमें से हर एक छेद को क्या कर दिया जाए, भर दिया जाए, ये आइडिया जो है होता था किसका, मेकअप का। He wasn't exactly a boy, वो एक्चुअली में बस एक लड़का नहीं था। अ बॉय का मतलब क्या है कि उसकी एज इतनी कम नहीं थी। देखो, he was in his early forties, वो अपने अर्ली फोर्टीज में था। अदर दैट मींस कि he was around forty one और forty three years old. Having having entered the studios years ago, जिसने क्या किया था, बहुत साल पहले स्टूडियो के अंदर एंटर किया था, in the hope of becoming a star actor. किस उम्मीद के साथ आए थे जी ये कि एक स्टार एक्टर बनेंगे और अ टॉप स्क्रीन राइटर, या फिर एक टॉप स्क्रीन राइटर बनेंगे, या फिर डायरेक्टर बनेंगे, या लिरिक्स राइटर बनेंगे। इस उम्मीद में ये भाई साहब आए थे और ऑफिस बॉय बनकर रह गए हैं अपने 41, 42, 43 इयर्स की एज के अंदर हैं। He was a bit of a poet, वह एक पोएट यानी कि एक कवि भी थे भाई साहब, ये जो हम बता रहे हैं जिनके बारे में, इनको बॉय कहा जा रहा है। In those days I worked in a cubicle. अभी अशोका मित्रन अपने बारे में बता रहे हैं कि इन दिनों में मैं क्यूबिकल में काम किया करता था। अब क्यूबिकल का अर्थ क्या हो गया भाई, जिसके भाई जैसे ब्लॉक्स में होता है, आपने देखा होगा आजकल के जो ऑफिसेज होते हैं वो ऐसे कुछ ऐसे उसमें ब्लॉक्स बना दिए जाते हैं, इसके अंदर एक पर्सन जो है वो अपना काम करता रहता है। इसके अंदर यहाँ से एक पर्सन बैठ गया, ये उसका डेस्क हो जाता है, इस पर एक कंप्यूटर स्क्रीन है, उस पर अपना काम करता रहता है। ऑफिसेज वगैरह में जो आमतौर पर कल्चर चलता है उसकी बात हो रही है। और ये कह रहे हैं कि मैं क्यूबिकल में काम किया करता था, अशोका मित्रन बता रहे हैं। Two whole sides of which, जिस क्यूबिकल की जो दो साइड्स थी, पूरी पूरी जो दो साइड्स थी वो फ्रेंच विंडोज थी। अब फ्रेंच विंडोज का मतलब क्या हो गया कि भाई जैसे मान लीजिए उस क्यूबिकल के अंदर जो है वो तीन डायरेक्शन के अंदर ऐसे भाई आप कह सकते हैं ब्लॉकेट्स हैं, तो इनमें से दो जो थे वो फ्रेंच विंडो थी। ये वाला हिस्सा मान लीजिए कुछ ऐसा था। फ्रेंच विंडो का मतलब होता है कि भाई मान लीजिए जैसे ये ऐसे विंडो और इसको मान लीजिए कुछ पार्टीशन में कर दिया जाए, दो में करो या चार में करो, आपसे के ऊपर है। फिर ये जो गेट्स है ये खुल सकते हैं जैसे ऐसे करके। जो विंडो अपन घर में आमतौर पे यूज करते हैं बस वही, उनको फ्रेंच विंडोज ही कहते हैं। I didn't know at that time they were called French windows. और ये बात और यहाँ पे अशोका मित्रन कहते हैं कि उस समय मुझे ये वाली बात नहीं पता थी कि इनको फ्रेंच विंडोज कहा जाता है।
Seeing me sitting at my desk tearing up newspaper newspapers day in and day out, most people thought I was doing next to nothing. भाई मुझे बैठा हुआ देखकर या देखते हुए, बैठा हुआ कहाँ बैठा हुआ, मेरी डेस्क पे बैठा हुआ देखते हुए, tearing up newspapers day in day out, पूरे दिन रात जो है न्यूज़पेपर्स को फाड़ते वोड़ते देखते हुए, मोस्ट पीपल थॉट, ज्यादातर लोग सोचते थे I was doing next to nothing, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, ना के बराबर काम कर रहा हूँ मैं। It is likely that the boss thought likewise, और ये भी बात संभव थी कि जो बॉस है वो भी ऐसा ही सोचते थे। So anyone who felt I should be given some occupation, तो किसी को भी जिसको लगता था कि मुझको कोई ऑक्यूपेशन या मुझे कोई काम वाम दे दिया जाना चाहिए, would barge into my cubicle, वो मेरे क्यूबिकल में आके घुस पड़ते थे, and deliver an extended lecture, और एक बड़ा सा लेक्चर जो है वो एक डिलीवर कर दिया करते थे। अब ये लेक्चर किसी भी के भी बारे में हो सकता है, देखो एग्जाम्पल मिलेगा। The boy in the makeup department, वही मेकअप डिपार्टमेंट के बॉय जो चालीस इकतालीस साल के हैं और मतलब छोटे मोटे काम करते हैं और क्या कहते हैं मेकअप को जाके थोप देते हैं क्राउड के ऊपर, वो उनके बारे में कहा जा रहा है हैड डिसाइडेड, उन्होंने डिसाइड कर लिया था, I should be enlightened on how great literary talent was being allowed to go waste in a department fit only for barbers and perverts. तो इनका कहने का अर्थ है कि ये जो ये उन्होंने आज सोचा है, ये जो बॉय हैं उन्होंने डिसाइड कर लिया है कि आज मुझे एनलाइटन किया जाएगा, यानी कि अशोका मित्रन को एनलाइटन किया जाएगा, यानी उनको आ, क्या कहते हैं बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन या बहुत बड़ा ज्ञान जो है वो प्राप्त कराया जाएगा इस बारे में कि कैसे एक बहुत बड़ा साहित्य का टैलेंट जो है वो वेस्ट किया जा रहा है इन अ डिपार्टमेंट, एक ऐसे डिपार्टमेंट के अंदर जो सिर्फ फिट किसके लिए है, बार्बर्स के लिए और परवर्ट्स के लिए। बार्बर्स तो आप जानते हैं बच्चों नाई को कहते हैं, परवर्ट्स बुरे जो इंसान होते हैं जिनकी अच्छी मंशा नहीं होता है, तो उनके बारे में अपन कह सकते हैं। तो उनके लिए फिट है ये डिपार्टमेंट और उसके अंदर उसको बेचारे को फंसा रखा है, ये उसका मानना है और वो ये बता रहा है एक तरीके से अपन ये समझ रहे हैं यहाँ पे। Soon I was praying for crowd shooting all the time, और धीरे धीरे मैं पूरे समय क्या क्राउड शूटिंग हो ऐसा प्रे करने लगा। क्यों? क्योंकि अगर क्राउड शूटिंग नहीं होगी तो ये नालायक जो है ये मेरे पास आके मुझे फिर ज्ञान देने लग जाएगा कि भाई मैंने ये किया, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, अपने बारे में बताएगा और मेरे को कहाँ क्या कहते हैं मेकअप डिपार्टमेंट में बॉय बना रखा है। Nothing short of it could save me from his epics. और ये कह रहा है कि इसके अलावा और कुछ, यही जो शूटिंग बाहर हो जानी चाहिए आउटडोर की, अगर आउटडोर होगी तो फिर आएगा नहीं, वहाँ ये मेकअप होता रहेगा। तो अगर ये नहीं हुआ तो इसके अलावा कुछ भी जो है वो मुझे इन इसकी एपिक्स यानी उसकी जो कहानियां हैं उनसे नहीं बचा पाएगा। In all instances of frustration you will always find the anger directed towards a single person. इन सभी फ्रस्ट्रेशन के इंस्टेंसेस के अंदर, ये जो फ्रस्ट्रेशन वगैरह जो अपना निकाल रहे थे इसकी इनकी कहानियों में, इन जो है वाक्यों में, you will always find the anger, आपको हमेशा अपना एंगर दिखेगा directed towards a single person.
एक सिंगल पर्सन की तरफ जो है ये एंगर आपको दिखेगा, ओपनली या कोवर्टली। ओपनली का ना बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता है कोवर्टली, आप यानी कि देखो खुले तौर पे या छिपे हुए तौर पे, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक पर्सन को क्या है बार बार ये बंदा टारगेट करता था। And this man of the makeup department was convinced, और ये जो मेकअप डिपार्टमेंट का आदमी था जो जिसके बारे में कहा जा रहा है कि जो बहुत फ्रस्ट्रेटेड था, वाज कन्विंस्ड, कन्विंस्ड था दैट ऑल हिज उसका अर्थ हो गया बेट बच्चों, वाज कर हो गया उसके जो दुख हैं सारे, उसके सारे जो दुख हैं, इग्नोमिनी यानी कि जो डिसरिस्पेक्ट है उसका, जो उसको रेस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा है, डिसरिस्पेक्ट है जो, एंड नेग्लेक्ट है, और जो उसको नेग्लेक्ट किया जा रहा है, ये सब कि, किसके कारण है? कोठामंगलम सुबु। कोठामंगलम सुबु के कारण ये हो रहा है। तो कोठामंगलम सुबु कौन है जी? आइए बढ़ते हैं। Subbu was the number two at Gemini Studios. अगर मैं कहता हूं कि वो number two at the Gemini Studios है, तो इसका अर्थ है कि जेमिनी स्टूडियोज का सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन में दूसरे नंबर पे आने वाला बंदा। और क्या कहा जा रहा है? He couldn't have had a more encouraging openings in films than our grown up makeup boy had. ये कह रहा है कि अगर, अगर किसी को, जैसे भाई, जैसे इनको तो अपने क्या किया था, ये जो हमारे ग्रोन अप मैन थे, वो जो बॉय हैं, जो makeup boy, grown up makeup boy जो है, इनको जैसी चाहिए थी एक कमाल की ओपनिंग, उतनी अच्छी ओपनिंग जो है अगर वो किसी को मिली है तो सिर्फ सुबू को मिली। On the contrary he must have had to face more uncertain and difficult times. ये कह रहे हैं कि इसकी बजाय जो है उनको और भी ज्यादा क्या अनसर्टेन और डिफिकल्ट टाइम्स को फेस करना पड़ा है। और when he began his career, क्योंकि जब उन्होंने अपने करियर को स्टार्ट किया, there were no firmly established film producing companies. जब उन्होंने अपने करियर को स्टार्ट किया तो भाई ज्यादा फिल्म प्रोड्यूसिंग कंपनीज जो है वो नहीं थी, ना, ना ही स्टूडियोज थे। Even in the matter of education, education के मैटर में भी, स्पेशली फॉर्मल एजुकेशन, जो फॉर्मल एजुकेशन है, Subbu couldn't have had an appreciable lead over, और सुबू जो है वो एक अच्छी लीड जो है वो नहीं ले पाए थे over our boy. But by virtue of being born a Brahmin, लेकिन एक ब्राह्मण होने के कारण, अ वर्चू इंडीड, जो कि हाँ बिल्कुल एक वर्चू है, ये मानते हैं, मतलब कि क्वालिटी है कि जरूर, he must have had exposure to more affluent situations. इनको, इसको जो है सुबू को जरूर क्या मिली होंगी, एफ्लुएंट सिचुएशंस जो है वो मिली होंगी। एफ्लुएंट का अर्थ होता है बच्चों, एफ्लुएंट वैसे धनी इंसानों को बोलते हैं, यानी रिच मैन को कहते हैं, जो लोग जिनके पास में धन संपदा खूब सारी होती है, अब सिचुएशन का हिसाब क्या हो गया कि जब कंडीशन जिस भी फील्ड में आप हो, लेट्स से ये आप स्टूडियोज वगैरह की बात करें तो स्टूडियोज वगैरह के फील्ड में जब आप हो और वहाँ पे सिचुएशन जो है वो एफ्लुएंट है, मतलब बहुत चलता है ये काम, इंडस्ट्री बहुत ग्रो कर रही है जिसके अंदर बहुत पैसा है, तो इस ऐसी सिचुएशंस में और ऐसे लोगों के टच में जरूर ये पर्सन जो है आ गया, उन लोगों से इनको इसको क्या मिल गया, एक्सपोजर मिल गया। ये यहाँ पर जो है वो कहना चाह रहे हैं। मतलब ओवरऑल में जो बात हुई, अगर आपको ना समझ में आई हो मैं समझाता हूँ, वर्ड्स में हो सकता है थोड़ा मुश्किल हो गया हो। कहने का अर्थ है कि जो सुबह है उसको तो अच्छा एक्सपोजर मिल गया सारा, और जब इंडस्ट्री बहुत अच्छी थी उस टाइम पे चला गया, इवन एजुकेशन के मामले में भी, बट हमारे जो फोर्टी इयर्स के जो ओल्ड के जो बॉय हैं उनके साथ में ये सारा काम नहीं हो पाया। अच्छा, एक वर्चू और बताइए उनको, एक वर्चू और बताइए, क्या एक क्वालिटी और बताइए कि वो एक ब्राह्मण है, वो जो सुबह है वो एक ब्राह्मण है, इस कारण से ऐसा हो रहा है। अदरवाइज ये हमारे जो फोर्टी ईयर के बॉय हैं इनको, इनको क्या मिलना चाहिए था, वो सब कुछ मिलना चाहिए था जो यहाँ पे जेमिनी स्टूडियो के अंदर सुबह को मिल रहा था। वो नंबर टू कहला रहे हैं भाई, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। He had the ability to look cheerful at all times, even after having had a hand in a flop film. इनका कहना है कि उसके पास में एक ऐसी एबिलिटी थी कि वो चीयरफुल दिखता था एट ऑल टाइम्स, हर समय, सभी समय में, even after having had a hand in a flop film. एक फ्लॉप फिल्म जो बहुत ज्यादा ना च-, ना चलती है उसको फ्लॉप फिल्म कहते हैं, आप सब बच्चों को पता है वाली बात। फ्लॉप फिल्म में हाथ होने के बावजूद वो बंदा कभी भी अपने आप को चीयरफुल जो है वो उससे नीचे नहीं रखता था, हमेशा चीयरफुल खुशी में रहता था, मजे में रहता था। He could never do things on his own, वो जो है वो खुद से ज्यादा चीजें जो है वो नहीं करता था। But his sense of loyalty made him identify himself with his principle completely. लेकिन उसका जो ईमानदारी का सेंस था उसने उसको सिखाया या उसने उसको आइडेंटिफाई करना सिखाया कि वो क्या काम कर सकता है और उसके जो प्रिंसिपल हैं वो किस तरह के हैं। And turn his entire creativity to his principles advantage. और वही जो उसकी पूरी क्रिएटिविटी है वो अपने प्रिंसिपल के, यानी जो उसके बॉस हैं उनके एडवांटेज में वो कैसे ला सकता है, ये उसके पास में क्रिएटिविटी थी और इस चीज को बहुत अच्छे से वो सोच लेता था। He was a tailor made, he was tailor made for films, मतलब कि वो टोटली सूटेबल था। टेलर मेड का अर्थ हो गया बच्चों सूटेबल फॉर फिल्म्स था। Here was a man who could be inspired when commanded. यहाँ एक ऐसा आदमी था जिसको इंस्पायर किया जा सकता था जब उसको क्या करते थे, कमांड करते थे, यानी कि जब उसको किसी काम को करने के लिए कहा जाता तो वो बंदा इंस्पायर होकर काम किया करता था। इसीलिए सुबह को सब नंबर टू मानने लगे थे। The rat fights tigress under water and kills her kills her but takes pity on the cubs and tends them lovingly. I don't know how to do the scene. The producer would say, and Subu would come out with four ways of rat pouring affection on its victims offspring. और बड़ी कमाल की बात यहाँ पे देखो लिखी हुई है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि हमारे जो कहानी का ये जो करेक्टर है सुबू, ये कितना क्रिएटिव था, ये इतना कमाल का था, ये कैसे टेलर मेड था फिल्म्स के लिए, कितना सूटेबल था, वो ये बात बताई जा रही है। एक एग्जांपल दिया है देखो कि मतलब इसकी इतनी पूछ इतनी थी, ये नंबर टू ये इसलिए था इस पूरे जेमिनी स्टूडियोज के अंदर क्योंकि इस पर्सन के पास में एक गजब की क्वालिटी थी, कमाल की क्रिएटिविटी थी, या जो काम इसको करने होते थे वो छोटे काम ही करता ही नहीं था, करते ही बड़े काम था, और वो बड़े कामों को करने के कारण नंबर टू बन गया था। अब इसका एग्जाम्पल देखो क्या दिया है। एक जो प्रोड्यूसर है उसको एक सीन को क्या है शॉर्ट करना है, और वो सीन क्या है, जो एक रैट है यानी एक चूहा, वो फाइट करता है टाइग्रेस के साथ, यानी शेरनी के साथ, कहा, अंडर वाटर। ठीक है, आप समझ रहा है इस बात का अर्थ यह है कि ऐसा एग्जाम्पल दिया जा रहा है जो लगभग इंपॉसिबल है जिसको शूट करना। अंडर वाटर चूहा है, टाइग्रेस से क्या कर रहा है, फाइट कर रहा है, एंड किल्स हर, और उसको मार देता है, बट टेक्स पिटी, लेकिन दया करता है। पिटी का अर्थ क्या होता है बच्चों, दया करता है ऑन द कब्स। कब्स मतलब टाइग्रेस के बच्चे जो हैं उसको कब्स कहा जा रहा है। एंड टेंड्स देम लविंगली, और उनको बहुत प्यार से क्या करता है भाई, उनको उनका ध्यान रखता है। I don't know how to do the scene, और ये वाली जो बात है, ये जो सीन है, इसको प्रोड्यूसर अगर कहते हैं कि मुझे नहीं पता यार ये सीन कैसे करना है, तो सुबह चार ऐसे तरीके लेके आ जाता था जिसमें, या चार ऐसे आप मान, मान सकते हैं कि क्रिएटिव आइडियाज लेके आ जाता था जिसके अंदर रेड जो है वो अफेक्शन यानी कि लव ही होता है बच्चों। जो अफेक्शन जो है वो पोर कर रहा है किस पे, उसके विक्टिम के ऑफस्प्रिंग। ऑफस्प्रिंग का अर्थ होता है बच्चे, ऑफस्प्रिंग का अर्थ होता है बच्चे। विक्टिम कौन है यहाँ पे, टाइग्रेस। भाई टाइग्रेस को मार दिया ना उसने, तो टाइग्रेस के बच्चों पे कैसे प्रेम जो है वो दर्शाना है या प्रेम जो बरसाना है आप ये कह सकते हैं, उसको बताने के चार तरीके सुबू भाई साहब निकाल के ले आते थे। तो आपको थोड़ा सा आइडिया लगा होगा सुबू नाम का ये जो करेक्टर है ये कैसा है स्टोरी के अंदर। आइए आगे देखते हैं। Good, but I am not sure it is effective enough. लेकिन ये जो बात कही जा रही है आगे देखो क्या, the producer would say and in a minute Subu would come out with 14 more alternatives. तो कह रहा है कि अच्छा अगर वो चार वो वो ले आता ना, अगर वो चार तरीके ले आता है तो फिर प्रोड्यूसर कहता है कि हाँ अच्छा, लेकिन मैं श्योर नहीं हूं कि ये इतना इफेक्टिव है जो तुम बता रहे हो, इतना बढ़िया तरीका है। और एक ही मिनट के अंदर सुबह जो है वो 14 यानी 14 और अल्टरनेटिव्स के साथ में तैयार होता था, 14 और ऑप्शंस कि इस काम को ऐसे करके ऐसे कर सकते, तो और 14 तरीके उस एक अजीब सी स्टोरी के, एक अजीब से शॉट के जिसको शूट करना शायद किसी भी प्रोड्यूसर के लिए मुश्किल होगा, वो उसके 14 और वर्जन पहले से तैयार कर लेता था एक ही मिनट के अंदर। देखो जरा, फिर देखो, film making must have been and was so easy with a man like Subbu around. ये फिल्म मेकिंग जो है वो बहुत ही इजी हो जाया करती थी जब ये सुबू नाम का जो पर्सन है, ये सुबू नाम का जो बंदा है वो आसपास में होता था। And if there was, sorry, if ever there was a man who gave direction and definition to Gemini Studios during its golden years, it was Subbu. तो कह रहा है कि अगर किसी पर्सन ने डायरेक्शन और डेफिनेशन दी है अगर जेमिनी स्टूडियोज को उसके गोल्डन टाइम के अंदर, तो वो कौन था जी? वो सुबू ही था। Subbu had a separate identity as a poet. और इन सब चीजों से अलग सुबू की एक अलग ही आइडेंटिटी थी एक पोएट के रूप में। और किसके रूप में? And though he was certainly capable of more complex and higher forms, हालांकि वो बिल्कुल कैपेबल था, यानी कि सक्षम था। कैपेबल का बच्चों सक्षम होता है, सक्षम था किस चीजों के लिए? मोर कॉम्प्लेक्स और हायर फॉर्म्स जो होती थी उनके लिए क्या था, वो कैपेबल था। He deliberately chose to address his poetry to the masses. वो जानबूझ के, डेलिबरेटली का क्या होता है, वो जानबूझ के क्या करना पसंद करता था, अपनी पोएट्री को एड्रेस करना पसंद करता था। टू द मासेस, मासेस मतलब लोगों को, लोगों को अपनी जो पोएट्री है वो बताना पसंद करता था। यहाँ पे जो अपन कह रहे हैं ना, ये जो हायर फॉर्म्स हैं और मोर कॉम्प्लेक्स, अ, फॉर्म्स है, इसका अर्थ हो गया मतलब शूटिंग के अंदर तो बहुत ही कमाल की और बहुत ही अपन ऐसा कह सकते हैं कि जिसमें बहुत मुश्किल और कॉम्प्लेक्स, अ, चीजें होती हैं शूट करने के लिए, उन चीजों को करने का वो सक्षम था, लेकिन उसको पोएट बनना बहुत अच्छा लगता था और वो पोएम्स जो है अपनी वो डिलीवर करना ज्यादा पसंद करता था। His success in films overshadowed and dwarfed his literary achievements. कितनी बढ़िया बात लिखी देखो कि उसकी जो लिटरेरी अचीवमेंट्स थी, यानी उसका जो साहित्य को लेके जो उसकी अचीवमेंट्स थी वो ओवरशैडो हो गई थी किससे, फिल्म्स में उसको जो सक्सेस मिल गई थी उससे। और सो हिज क्रिटिक्स फेल्ट, और या फिर ऐसा उसके क्रिटिक्स फील करते थे। He composed several truly original story poems. उसने खुद भाई बहुत सारी ट्रूली ओरिजिनल, मतलब सच में जो ओरिजिनल थी, यानी कहीं से कॉपी या कहीं से इंस्पिरेशन लेके नहीं बनाई हुई थी, ऐसी स्टोरी पोएम्स बनाई थी। In folk refrain and diction. Folk refrain मतलब कि जो लोगों के समझ में आए और उस टाइप की हो। रिफ्रेन का अर्थ बच्चों होता है कि रिफ्रेन अगर अपन पोएम के सेंस में यूज करें तो जब कभी, आ, किसी पोएम में या किसी गाने में एक वर्ड या एक फ्रेज जो है वो बार-बार अगर आती हो तो उसको ही बस अपन रिफ्रेन कहते हैं। तो फोक रिफ्रेन के अंदर और डिक्शन के अंदर उसने बहुत सारी पोएम्स को बनाया था। Also wrote a sprawling novel, और एक बहुत बड़े स्तर पे, यानी बहुत स्तर पे तो नहीं कहूंगा, एक बहुत, अ, बड़े क्रिएटिविटी के साथ में बनाई हुई एक नॉवल को भी इन्होंने लिखा था, यानी कि जिसके अंदर करेक्टर्स का जो, अ, ऑरा है वो बहुत ज्यादा था, यानी एक से ज्यादा तरह के जो करेक्टर्स हैं उनको इंक्लूड करके रखा हुआ था।
आगे लिखा है, अच्छा इसका नाम लिखा हुआ है देखो नॉवल का, Thillana Mohanambal, with dozens of very deftly etched characters, जिसके अंदर क्या थे, डेफ्टली एच्ड कैरेक्टर्स थे। वैसे एच का जो अर्थ होता है बच्चों वो होता है कि जैसे मान लीजिए कि कोई एक, अ, सरफेस है, जैसे यही सरफेस है, अब अगर मान लीजिए मैं एक स्टिकर लेके आता हूँ और स्टिकर को ऐसे लगा देता हूँ, और आपने देखा होगा कभी-कभी जो स्टिकर है वो कांच वगैरह के होते हैं, तो वो कांच का स्टिकर ऐसे लगा दिया, तो बस इसको ही एच करना कहते हैं, ठीक है। और डेफ्टली का अर्थ होता है स्किलफुली, डेफ्टली का अर्थ होता है स्किलफुली। तो डजन्स ऑफ यानी कि दर्जनों स्किलफुली एच्ड यानी कि बहुत ही स्किल के साथ में बनाए हुए, एच्ड का अर्थ यहाँ पे क्या है बच्चों, बनाए हुए, तो बहुत ही स्किलफुली बनाए हुए जो करेक्टर्स हैं वो इसने इंक्लूड किए थे अपनी इस नॉवल के अंदर, ये अपन यहाँ पे बोलना चाह रहे हैं। He quite successfully recreated the mood and manner of the Devdasis of the early 20th centuries. और अर्ली 20th century की ही ये बात है, ठीक है। उसके बाद में क्या बोला है, he quite successfully recreated, उसने रिक्रिएट करा, अ, किस चीज को, मूड को और मैनर को देवदा-, देवदासीज के, किसके, अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी को, मतलब ये उसने इनेक्ट कर दिया बहुत बढ़िया तरीके से। He was an amazing actor, ये एक बहुत ही कमाल का एक्टर था। He never aspired to do, sorry, aspired to the lead roles. उसने कभी भी लीड रोल्स करने नहीं चाहे। एस्पायर का अर्थ क्या होता है, करना चाहना कोई काम को। But whatever subsidiary role he played in any of the films, he performed better than the supposed main players. आपको बात समझ में आई गई होगी कि और उसने जो कुछ भी सब्सिडियरी मतलब, सब्सिडियरी मतलब देखो एक तो मेन हो गया, मेन के साथ में जैसे मैंने अभी आपको बताया था ना, जैसे, आ, मेन जो हीरो है उसका लीडिंग हीरो का भाई हो गया, या उसके पिताजी हो गए, या फिर उसका दोस्त हो गया, या फिर हीरोइन के साथ, हीरोइन के साथ तो ऑफकोर्स नहीं हो पाएगा ये, या हीरोइन का भाई हो गया मान लो। तो इस तरह के जो रोल्स हैं वो जिस भी फिल्म में करता था, he performed better than the supposed main players. जो मेन प्लेयर्स होते थे यानी जो मेन एक्टर्स होते थे, लीड एक्टर्स होते थे, उनको ये पीछे छोड़ देता बंदा। He had a genuine love for anyone he came across. इसके पास में किसी भी बंदे से जिससे ये मिलता था, कम अक्रॉस का अर्थ क्या हो गया, जिससे भी ये मिलता था, किसी भी बंदे से जिससे ये मिलता था उसके लिए जेन्युइन लव होता था, मतलब सच में उसको अच्छे से अपने, आ, मानता था वो पर्सन, बहुत अच्छा उसको लगता था। And then, then and his house was a permanent residence for dozens of near and far relations and acquaintances. समझ में आई गया होगा आप लोगों को। और उसका जो घर था वो परमानेंट रेजिडेंस था दर्जनों ऐसे दूर और पास और दूर के रिश्तेदारों का, और जो जानकार थे उनके लिए एक घर मतलब धर्मशाला बना रखी थी उसने अपने घर के अंदर, सबको उसने इंक्लूड कर रखा था। It seemed against Subbu's nature to be even conscious that he was feeding and supporting so many of them. भाई ये जो सुबू है उसके नेचर के ये चीज बिल्कुल अगेंस्ट थी कि वो इस चीज को लेके कॉन्शियस हो जाए कि वो देखे कि यार मैंने इतने सारे लोगों को क्या कर रखा है, उन इतने सारे लोगों को मैं फीड कर रहा हूँ यानी खाना खिला रहा हूँ और सपोर्ट कर रहा हूँ।
ये वो सोचता ही नहीं था, मतलब it was, uh, he was that person कि वो इतना सोचता ही नहीं था, he was, he was very generous, अपन ऐसा कह सकते हैं। Such a charitable and improvident man, एक बहुत ही चैरिटेबल और एक इम्प्रोविडेंट मैन। अच्छा, इम्प्रोविडेंट का मतलब क्या होता है? इम्प्रोविडेंट का मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो फ्यूचर के बारे में कम सोचता है और अपना टाइम और पैसा स्पेंड करने में, टाइम और मनी, टाइम और मनी जो है वो स्पेंड करने में पीछे नहीं रहता। तो इस तरह के इंसान को अपन बोलते हैं improvident. And yet he had enemies, और फिर भी उसके एनिमीज थे, मतलब इतना अच्छा इंसान होने के बावजूद उसके क्या थे, एनिमीज थे। Was it because he seemed so close and intimate with the boss? क्या ये इसलिए था क्योंकि वो लगता था क्या बहुत क्लोज और इंटीमेट किसके साथ, बॉस के साथ में, कि उसकी बॉस के साथ में जो नजदीकियां थी वो बहुत ज्यादा थी, क्या इसलिए ऐसा था? और was it his general demeanour, और या फिर ये उसका बस एक नॉर्मल जो बिहेवियर होता है वैसा था। दैट रिजेम्बल्ड अ साइकोफेंट्स, जो कि एक चापलूस के जैसा दिखता है। साइकोफेंट का मीनिंग क्या होता है बच्चों? साइकोफेंट का अर्थ होता है चापलूस। और his readiness to say nice things about everything, या फिर उस, वो हमेशा तैयार रहता था कि किसी भी चीज के बारे में अच्छी अच्छी बातें करेगा वो। इन एनी केस, किसी भी केस में, there was this man in the makeup department, किसी भी केस में ये आदमी था मेकअप डिपार्टमेंट में, who would wish the direst things for Subu. और ऐसा होने के बावजूद किसी भी केस में सुबू के बारे में बुरा से बुरा सोचने वाला जो है वो ये इंसान था। कौन, आपको पता है, वो है आपका 40 year old boy. You saw Subu always with the boss but in the attendance roles. आप हमेशा सुबू को जो है वो बॉस के साथ देखेंगे in attendance roles. He was grouped under a department called the story department. वो हमेशा स्टोरी डिपार्टमेंट नाम से जो एक ग्रुप था उसमें ही रहता था। कंप्राइजिंग अ लॉयर, जिसके अंदर कौन-कौन है जी, एक लॉयर है, and an assembly of writers, और राइटर्स की क्या है जी, एक असेंबली है, बहुत सारे राइटर्स हैं और क्या है, बहुत सारे पोएट्स हैं। इनका एक ग्रुप है, उसके अंदर एक लॉयर है, और इस पूरे डिपार्टमेंट को कहा जा रहा है स्टोरी डिपार्टमेंट। और स्टोरी डिपार्टमेंट के साथ ही कौन रहता था, सुबू रहता था। The lawyer was also officially known as the legal advisor. जो हमारा लॉयर था, लॉयर था, ये लीगल एडवाइजर भी था। लीगल एडवाइजर का अर्थ हो गया बच्चों यहाँ पे कि अगर मान लीजिए कि ये जो भी काम कर रहे हैं स्टूडियो के अंदर, रिकॉर्डिंग एंड ऑल दैट, उसमें अगर लीगली कोई गलती वो कर देते हैं, कोई कानूनी जुर्म कर देते हैं, तो काम इस बंदे का था ये बताने का कि भैया ये काम आपको नहीं करना है या फिर ये काम आप कर सकते हो। But everybody referred to him as the opposite, लेकिन हर कोई इसको ऑपोजिट ही समझता था, यानी कि लीगल एडवाइजर मानते ही। An extremely talented actress who was also extremely temperamental once blew over on the sets. Temperamental का अर्थ क्या होता है बच्चों?
देखो टेम्पर जो वर्ड है वो कहीं ना कहीं गुस्से के साथ में जो है वो मिलता है। जैसे आपने कई बार सुना होगा कुछ लोगों को शॉर्ट टेम्पर्ड कहते हैं। शॉर्ट टेम्पर्ड मतलब जिसको जल्दी गुस्सा आ जाए। और यहाँ पे टेम्परामेंटल जो है इसका जो मीनिंग दिया जा रहा है वो यही है कि गुस्सैल थी। तो ये देखते हैं एक बहुत ही टैलेंटेड एक्ट्रेस जो बहुत ही ज्यादा क्या थी, गुस्सैल भी थी, once blew over on the sets. Blew over, blow over का अर्थ देखो किसी चीज के लिए हो तो वो तो फटना होता है, और ब्लो ओवर का अर्थ अगर इंसान के लिए हो तो उसका अर्थ होता है गुस्से से फट जाना। बहुत तेज गुस्सा अगर किसी को आ जाए तो उसके लिए अपन ब्लो ओवर वर्ड को यूज। सेट्स पे, सेट्स का अर्थ बच्चों यहाँ पे स्टूडियो या फिर वो जो रिकॉर्डिंग के लिए या जो सॉरी अपना कह सकते हैं शूटिंग के लिए जो एक आ, पूरा माहौल बना रखा होता है उसको सेट्स कहते हैं। तो सेट्स पे क्या है वो गुस्से में आ गई। While everyone stood stunned, the lawyer quietly switched on the recording equipment. जहां हर कोई एक बार के लिए स्टन हो गया था, यानी कि बिल्कुल आ, कहते हैं ना हक्का बक्का हो जाना और एकदम चुप हो जाना, ऐसे आप अचानक से रुक जाते हो जब ये बिल्कुल, तो वो जहां हर कोई क्या हो गया था, बिल्कुल स्टन हो गया था। लॉयर जो है उसने चुपचाप, क्वाइटली मतलब चुपचाप रिकॉर्डिंग को स्विच ऑन कर दिया, जो रिकॉर्डिंग का इक्विपमेंट था सॉरी उसको स्विच ऑन कर दिया। उससे क्या हुआ, वो जो पूरा गुस्सा उसका था वो वो रिकॉर्ड हो गया। When the actress paused for breath, जब एक्ट्रेस ने सांस लेने के लिए, गुस्से में थी जरूर सुना रही होगी किसी को कुछ, सांस लेने के लिए जब वो रुकी, the lawyer said to her one minute please. तो लॉयर जो था उसने कहा बस एक मिनट रुकना, and played back the recording, और उसके बाद में वापस से रिकॉर्डिंग को क्या कर दिया, प्ले कर दिया। There was nothing incriminating and unmentionably foul about the actress actress's tirade against the producer. ये कह रहा है कि इस बात से ऑफकोर्स उसको बहुत गुस्सा आया होगा, और ये कहा जा रहा है कि उसके बाद जो हुआ, एक्ट्रेस ने जो बहुत ही खरी खोटी सुनाई है और बुरी तरह से जो मतलब टायरेड वर्ड का अर्थ होता है किसी को खरी खोटी सुनाना, गुस्से में बहुत लंबी सी स्पीच देना। इसके लिए एक वर्ड और होता है इंग्लिश में, उसे रेंट कहते हैं बच्चों, rant, R A N T, ध्यान रखिएगा, R A N T, rant. तो रेंट जो है उसने रखा किसके सामने, प्रोड्यूसर के सामने। और ये कह रहा है कि ये जो काम उसने किया था उसके लिए बोल रहा है ये कि देयर वाज नथिंग इनक्रिमिनेटिंग, भाई और कुछ ऐसा नहीं हो सकता जो इतना इनक्रिमिनेटिंग हो या अनमेंशनेबली फाउल हो, जिसको मेंशन करने की जरूरत ही नहीं है, इतनी बुरी वो चीज हो। ये अपन कह सकते हैं ये जो काम उसने किया था, उसने पूछे जो रिकॉर्डिंग ऑन कर दी थी। इनक्रिमिनेटिंग का मतलब बच्चों जिससे, जिसके आ, कारण कोई पर्सन क्रिमिनल एक्टिविटी ना कर दे, मतलब ऐसा कि कुछ ऐसा जिससे आ, कुछ क्राइम ना हो जाए, ना खराब ना हो जाए, इस तरह की चीज को अपन इनक्रिमिनेटिंग कहते हैं।
But when she heard her voice again thought the sound equipment, she was struck dumb. फिर उसने कहा कि जब, लेकिन उसने अपने आवाज को फिर से सुना, through the sound equipment, sound equipment से, she was struck dumb, वो बिल्कुल चुप हो गई, बिल्कुल एकदम ऐसे चुप हो गई जैसे कोई अचानक से क्या हो गया। A girl from the countryside, countryside का मतलब क्या था मैं बताता हूँ आपको। She hadn't gone through all the stages of worldly experience that generally precede a position of importance and sophistication that she had found herself catapulted into. अब यहाँ जो बात लिखी है थोड़ी सी यहाँ पे हाइपोथेटिकल बात चली गई है, लेकिन आइए अपन को समझ। एक लड़की जो कंट्री साइड से है, कंट्री साइड मतलब एक आम जगह जो होती है किसी देश के अंदर, जैसे कि भाई अपन कह सकते हैं गांव का जो हिस्सा होता है उस तरह का। तो एक लड़की वहां से जिसने क्या नहीं किया है, she hadn't gone through all the stages of worldly experience, जिसने दुनिया के जो एक्सपीरियंसेस हैं उनसे वो गो थ्रू नहीं हुई है। इसका अर्थ है कि उसने उनको एक्सपीरियंस नहीं किया है। That generally precede a position of importance, जिसका माना जाता है, इसका ये जो all the stages of worldly experience को गो थ्रू करना, इसको माना जाता है कि ये एक इंपॉर्टेंस की पोजीशन है, उससे भी आगे है, उससे भी ऊपर है, और सोफिस्टिकेशन से भी आगे और ऊपर है। That she had found herself catapulted into, जिसके अंदर उसने अपने आप को कैटापुल्टेड पाया, मतलब जिसके अंदर उसने अपने आप को फेंका हुआ पाया। अब ये तो मैंने शाब्दिक अर्थ बताया, अब आप इस चीज का मतलब समझो क्या हुआ। ये कह रहा है कि उस लड़की ने जब अपनी आवाज वगैरह को सुना तो उसने अपने आप को इतना अच्छा पाया कि उसको लगा कि जो वर्ल्डली एक्सपीरियंस किए हुए, जो स्टेजेस पे काम किए हुए जो लोग होते हैं, उतना अच्छा उसने अपने आप को यहाँ पे पाया। और ये चीज जब उसने देखी कि उसको इस चीज के अंदर मतलब एक तरीके से धकेल दिया गया था, क्योंकि ऑफ कोर्स एक सिचुएशन थी जिसमें उसने एक्ट कर, कर दिया, बट वो एक्ट जो था वो इनेक्टमेंट नहीं था, वो कुछ एक्टिंग नहीं की हुई थी, वो हो गया था। और उस चीज को देख के वो कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर खुश थी। अब आओ आगे देखते हैं। She never quite recovered from the terror she felt that day. लेकिन इस चीज से, इस चीज से एक जो डर उसके अंदर बैठ गया था वो ऐसा था जो उससे वो कभी रिकवर नहीं हुआ। That was the end of a brief and brilliant acting career. ये एक छोटे और बहुत ही अच्छे एक्टिंग करियर का क्या था, एंड था। The legal adviser who was also a member of the story department, legal adviser जो स्टोरी डिपार्टमेंट का भी क्या था, मेंबर था, had unwittingly brought about that sad end. ये जो लीगल एडवाइजर है ये ही अनविटिंगली मतलब विट का अर्थ बच्चों बुद्धि होता है और विटिंगली का अर्थ होता है बुद्धिमत्ता से, और अनविटिंगली का मतलब हो गया बेवकूफी से। तो बेवकूफी से उसने क्या कर दिया, ये इस तरह का सैड एंड जो है वो ले आया था। कौन, हमारा legal adviser. While every other member of the department wore a kind of uniform, जहां हर कोई, हर कोई जो है वो क्या करता था, एक यूनिफॉर्म पहना करता था इस डिपार्टमेंट के अंदर, हर दूसरा जो इंसान है।
Khadi dhoti was a slightly oversized and a clumsily tailored white khadi shirt. Khadi dhoti पहनते थे सब लोग और क्या कहते थे भाई, एक क्लमजिली यानी कि ढंग से टेलर्ड यानी अच्छे से टेलर्ड नहीं की हुई थी, नॉट वेल टेलर्ड यानी बहुत अच्छे से सिली हुई जो नहीं व्हाइट खादी शर्ट होती थी उसको पहना करते थे। जो लीगल एडवाइजर था वो पहनता था पैंट्स एंड अ टाई, एक टाई और पहनता था, एंड समटाइम्स अ कोट, और कभी कभी कोट और पहनता था, that looked like a coat of mail, जो एक कोट ऑफ मेल की तरह लगता था। अब यहाँ पे यहाँ कोट ऑफ मेल का अर्थ क्या होता है बच्चों, देखो मैं आपको बताता हूँ। कोट ऑफ मेल का अर्थ होता है, जैसे ना आपने देखा होगा कभी कभी जो जो पहले जैसे योद्धा वगैरह जो हुआ करते थे, वॉरियर्स होते थे, तो वो अपना ना एक आर्मर पहना करते थे, आपने देखा होगा। और ये जो आर्मर होता था इसमें क्या है, ये चेन की ऐसी छोटी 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 ऐसे चेन्स होती थी यूं करके पूरे में, तो मैं क्या बनाऊं, लेकिन चलो बना देता हूँ इस तरह की चेन की ना रिंग्स बहुत सारी लोहे की जो रिंग्स होती हैं। अब मेरे को लग रहा है आप लोग इमेजिन कर लिया होगा आपने मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। इस तरह की रिंग्स से बना हुआ जो आर्मर होता था, जिसके कारण क्या है कि भाई तलवार अगर लग जाए तो तलवार इस पे से क्या होता है, इसको भेद तो पाती नहीं थी, प्लस ये कहीं ना कहीं साथ साथ में क्या होता था, ये जो आर्मर होता था ये फ्लेक्सिबल भी होता था, तो जो फ्लेक्सिबिलिटी वो भी खराब नहीं होती थी। इस तरह का आर्मर जो है वो पहले लोग पहना करते थे। आप अगर मान लीजिए राजस्थान में रहते हैं तो आप किसी भी एक फोर्ट के अच्छे म्यूजियम में जाके देखिए, वहाँ आपको एक आध ऐसा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह का एक आर्मर हुआ करता था, उसको पहनते थे, उसको कोट ऑफ मेल कहते थे, ठीक है। अब इसने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे ह्यूमरसली ये अशोक अमित्रन जी ने कहा है कि वो एक कोट पहना करते थे जो कोट ऑफ मेल लगता था, मतलब एक उस आर्मर की तरह लगता था, लेकिन कहीं ना कहीं आप देखोगे ना वो एक, यहाँ पे उसको मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं कि उसका जो कोट था वो अच्छा कोट नहीं था, वो एक आर्मर की तरह लगता था, क्या पहना हुआ है। अब देखते हैं अगला। Often he looked alone and helpless, और कई बार अक्सर ऐसा होता था कि वो अकेला और हेल्पलेस नजर आता था, अकेला और हेल्पलेस नजर आता था। A man of cold logic in a crowd of dreamers. ये अच्छी बात है, मैं आपको समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। कोल्ड लॉजिक का अर्थ क्या होता है जी, बिना परवाह किए जब अगर कोई एक्शन किया जाता है तो उसके लिए भी कोल्ड वर्ड का यूज किया करते हैं बच्चों। शोइंग अ कोल्ड शोल्डर एक इडियम है जिसका अर्थ होता है किसी को रूडली किसी से बात करना और सीधा सीधा जो है वो मुंह पे बोल देना बिना भाई अदब के या फिर बिना रेस्पेक्ट के। तो ये कह रहा है कि एक पर्सन था जो कोल्ड लॉजिक का था, मतलब सीधा बोल देता था जो है जैसा है। और किन के बीच में था, crowd of dreamers. Crowd of dreamers मतलब वो लोग जो सपने देखते हैं। अब कोई अगर सपना देखता हो तो ऑब्वियस सी बात है, अगर इस तरह का कोई मुंहफट इंसान होएगा, कोल्ड लॉजिक वाला जो है वो मुंहफट कहला सकता है। तो ये कोई मुंहफट इंसान होगा वो तो उसके ड्रीम को एक बार में उसकी परखच्चे उड़ा देगा और बुरी तरह से उसकी बेइज्जती कर देगा। तो ये वाली चीज यहाँ पे बोलने की कोशिश।
A neutral man in an assembly of Gandhiite and Khadiites. ये भी एक ऐसी असेंबली जिसके अंदर गांधीआइट्स हैं, यानी कि गांधी को सपोर्ट करने वाले और खादी को सपोर्ट करने वाले, दोनों तरह के लोग हैं। और उनके अंदर एक ये न्यूट्रल मैन था, मतलब किसी एक साइड में नहीं था। वैसे गांधी और खादीआइट तो एक ही बात होगी, लेकिन मान लीजिए अगर अलग अलग हो तो उनमें ये कहीं भी नहीं था, दोनों में से न्यूट्रल था। Like so many of those who were close to the boss. लेकिन ये बोलना चाहता है कि कई ऐसे थे जो किसको सपोर्ट करते थे, बॉस को। अब जिनको बॉस को ना समझ में आ रहा हो, जो बॉस इनके अंदर वो ऊपर ऊपर जो थे उनकी बात कर रहे हैं। He was allowed to produce a film and though a lot of raw stock and pancake were used on it. उसको जो है वही अलाउ था कि वो एक फिल्म को प्रोड्यूस कर सके, और इसलिए बहुत सारा जो रॉ स्टॉक था किस चीज़ का, जो भी चीज़ें वहाँ पे यूज होती है उनका, और पेन केक यानी कि मेकअप का वर यूज्ड ऑन इट, इसलिए उनको यूज किया जाता था। Not much came of the film, ज्यादा चीजें फिल्म में से नहीं आई। Then one day the boss closed down the story department, और एक दिन स्टोरी डिपार्टमेंट को बंदी कर दिया बॉस ने। And this was perhaps the only instance in all human history, और शायद ये अकेला ऐसा वाकया था पूरी ह्यूमन हिस्ट्री के अंदर जिसमें where a lawyer lost his job because the poets were asked to go home, जहां पे एक लॉयर को अपनी जॉब जो है वो खोनी पड़ गई क्योंकि पोएट्स को घर जाने को कह दिया गया था। अकेली ऐसी हिस्सा था, नहीं तो उल्टा ही होता है इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। Gemini Studios was the famous, sorry, was the favourite haunt of poets like S D S Iyer, Sangu Subramaniam, Krishna Shastri and Harindranath Chattopadhyay. Gemini Studios के अंदर इस तरह के जेम्स ने भाई काम किया। It had an excellent mess which supplied good coffee at all times. इसके अंदर एक अच्छी मेस यानी कि कैंटीन जैसी एक जगह थी तो बहुत अच्छी कॉफी जो है हर समय क्या करती थी, प्रोवाइड करती थी दिन के, और for most part of the night, और रात के भी ज्यादातर हिस्से के। Those were the days when Congress rule meant prohibition and meeting over a cup of coffee was rather satisfying entertainment. ये कह रहा है कि ये वो दिन थे जिनके अंदर कांग्रेस जो है उनका जो रूल था वो क्या था, प्रोहिबिशन था, यानी कि बिल्कुल आपको मना कर दिया जाएगा किसी भी चीज। और meeting over a cup of coffee यानी कि कप ऑफ कॉफी पे जो आ, मुलाकात होती है वो बहुत सेटिस्फाइंग हुआ करती थी और एंटरटेनमेंट भी हुआ करता था। Barring the office boys and a couple of clerks, everybody else at the studios radiated leisure. कह रहा है कि ऑफिस बॉयज और कुछ क्लर्क्स के अलावा बाकी जो कोई भी था वो स्टूडियो के अंदर बस खाली समय अपना व्यतीत कर रहा था।
रेडिएट वर्ड का वैसे जो मतलब होता है बच्चों, वो होता है किसी चीज का धीरे धीरे फैलाव, जैसे रेडिएशन होता है, उसी के लिए वर्ब है। बट यहाँ पे इसको ह्यूमरसली यूज किया है, जिसका अर्थ बताया जा रहा है कि उनमें से एक तरीके से लेजर निकलता रहता था, यानी खाली समय में जो एंजॉयमेंट होता है वो निकलता रहता है। बाकी मतलब इसका अर्थ हो कि वो सारे कलमजी थे और काम वाम नहीं करते थे। अब प्री रिक्विजिट फॉर पोएट्री, <laughs> लेकिन ये जो बात है ये कही गई है क्या, ये पोएट्री के लिए क्या है, एक प्री रिक्विजिट है। प्री रिक्विजिट का अर्थ है जो पहले रिक्वायरमेंट होती है किसी भी चीज के लिए, जो पहले रिक्वायरमेंट है उसको प्री रिक्विजिट, पहले जरूरी होता है जो, यानी कि, अ, पोएट्री लिखने के लिए ये चीज जरूरी है भाई। Most of them wore khadi, ज्यादातर लोग उनमें से खादी पहनते थे। And worshipped Gandhi ji, but beyond that they had not faintest appreciation for political thought of any kind. तो ये कह रहे हैं कि इनमें से ज्यादातर लोग खादी पहनते थे और गांधी जी को वर्शिप करते थे, यानी कि पूजते थे, लेकिन उससे आगे beyond that they had not the faintest appreciation for political thought of any kind. किसी भी तरह की पॉलिटिकल थॉट अगर कोई लेके आ जाए तो उसके लिए कोई अप्रिसिएशन नहीं रहता था। फेंटेस्ट अप्रिसिएशन मतलब ना के बराबर अप्रिसिएशन था इन लोगों के अंदर। मतलब लेने के बाद ये कही जा रही है गांधी जी बस फेमस थे इसलिए उनको ये फॉलो करते थे, खादी पहनते थे उनको देख के और बस उन्हीं को फॉलो करते थे, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता था, पॉलिटिकल थॉट वगैरह का नॉलेज कुछ नहीं था। कोई और इंसान अगर गांधी जी वाली ही बात अगर कर दे तो उसको अप्रिशिएट नहीं करते थे, ये बात है। Naturally they were all averse to the term communism, और वो लोग नेचुरली ही कम्युनिज्म नाम की ये जो टर्म है इससे क्या करते थे, नफरत। एवर्स का अर्थ बच्चों क्या होता है, हेटफुल, हेट्रेड। ऑल एवर्स तो यहाँ पे हेटफुल हो जाएगा, ठीक है, हेटफुल मतलब उनको कम्युनिज्म बिल्कुल नहीं पसंद था, साम्यवाद बिल्कुल पसंद नहीं था। अब ये जो ऊपर नाम लिखे गए थे बच्चों देखो, एस डी एस योग योगियर हो गए और हरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय हो गए, उनके बारे में बताया जा रहा है कौन कौन थे ये लोग। आइए देखते हैं। जैसे एस डी एस योगियार जो है ये एक फ्रीडम फाइटर थे और एक नेशनल पोएट, तो आर्टिस्ट हो गए, इसलिए उनके बारे में लिखा गया था। इन्होंने काम किया है यहाँ पे, कहाँ पे, जेमिनी स्टूडियो के अंदर। हरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय ये क्या थे, एक पोएट थे और एक प्ले राइट थे। प्ले राइट का अर्थ हो गया ड्रामा और प्ले लिखने वाले। A communist was a godless man. कोई कम्युनिस्ट वाली बात अब कंटिन्यू हो रही है कि जो कम्युनिस्ट है कोई गॉडलेस मैन है, यानी कि उनका कोई भगवान नहीं है। ही हैड नो फिलियल और कॉन्जुगल लव। फिलियल का अर्थ होता है मतलब बच्चों के लिए, और कॉन्जुगल का अर्थ हो गया वाइफ या पार्टनर के लिए, जो लाइफ पार्टनर होते हैं उनके लिए। उनके पास में इनके लिए कोई लव नहीं हुआ करता था, मतलब घरेलू इंसान नहीं होते थे। कम्युनिस्ट के बारे में कहा जा रहा है जो साम्यवाद को फॉलो करते हैं वो। He had no compunction about killing his own parents. इसके अंदर अपने आ, भाई पेरेंट्स को मारने का रिग्रेट है या गिल्ट है वो नहीं होता है। और हिज चिल्ड्रन या फिर अपने बच्चों को मारने का, मतलब ये ऐसा एग्जाम्पल यहाँ पे बताया जा रहा है इसके लिए, कम्युनि-, कम्युनिस्ट के लिए। He was always out to cause and spread unrest and violence among the innocent and ignorant people. ये हमेशा बाहर निकले रहते हैं ताकि क्या कर सके, अनरेस्ट और वायलेंस कॉज कर सके किनके, इनोसेंट यानी निर्दोष, और इग्नोरेंट का मतलब जिनको बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते वो वाले लोगों के बीच में अनरेस्ट और वायलेंस, अ, कॉज करने को तैयार रहते हैं। अनरेस्ट का मतलब हो गया बच्चों, देखो रेस्ट कर तो शांति हो गया, अशांति हो गया अनरेस्ट का। Such notions which prevailed everywhere else in South India at that time also naturally floated about vaguely among the khadi clad poets of Gemini Studios. की वो जो सारी तरह की चीजें, इस तरह के जो नोशंस हैं, यानी कि यही कम्युनिज्म की बात हो रही है, ये जो, अ, पूरे इंडिया में, सॉरी पूरे साउथ इंडिया के अंदर हर जगह प्रिवेल कर रहे थे, यानी कि फेमस हो रहे थे, यानी कि लोगों के नज़र में आ रहे थे, तो ये कहीं ना कहीं खादी क्लेड यानी खादी पहने हुए इन पोएट्स के भी दिमाग में आ गए। कहाँ पे? जेमिनी स्टूडियो के अंदर। Evidence of it was soon forthcoming. इस चीज का जो एविडेंस है, यानी इस चीज का जो सबूत है, वो बस आने ही वाला था। फॉर्थकमिंग मतलब बच्चों अपकमिंग होता है। When Frank Buchman's Moral Rearmament Army, तो ये फ्रैंक बचमैन कौन है भी आपको बता देंगे। इनकी मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी जो है, मॉरल का अर्थ होता है नैतिक, रीआर्मामेंट का अर्थ हो जाएगा कि इसके अंदर हथियार इन्वॉल्व है। इस तरह की आर्मी सम 200 स्ट्रॉन्ग, जिसमें 200 लोग हैं, विजिटेड मद्रास समटाइम। जब ये काम हुआ, जब उन्होंने अपनी जो आर्मी थी उन्होंने, अ, मद्रास को विजिट किया समटाइम इन 1952, अ, 1952 में कहीं पर, they could not have found a warmer host in India than the Gemini Studios. इनको जेमिनी स्टूडियोज के अलावा और कोई बढ़िया होस्ट पूरे, पूरे इंडिया के नहीं क्या, they could not have found in India, हाँ पूरे इंडिया में और कहीं भी नहीं मिल सकता था। वार्मर का मतलब जो अच्छे से वेलकम करे, अच्छे से वेलकम करने वाला और कोई होस्ट नहीं मिल सकता था बजाय किसके, जेमिनी स्टूडियो के। ये बात किसकी हो रही है भाई, फ्रैंक बचमैन की। Someone called the group an international circus, और कोई कोई लोग तो इनको क्या कहते थे, एक इंटरनेशनल सर्कस कहा करते थे। They weren't very good on the trapeze, वो लोग ट्रेपीज पे बहुत अच्छे नहीं थे, बताऊंगा मैं ट्रेपीज क्या होता है। And their acquaintance with animals, और ना ही उनके जो एनिमल्स के साथ में एक्वेंटेंस यानी जान पहचान जो थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, या sorry was only at the dinner table, <laughs> जो सिर्फ क्या थी एनिमल्स के साथ में सिर्फ डिनर टेबल पे थी, मतलब ये लोग जानवर बस खाते थे, इनका जानवर को जो कंट्रोल करना है जो सर्कस के लोग कर लेते हैं वो कुछ बढ़िया नहीं करते। आगे, but they presented two plays, लेकिन उन्होंने प्रेजेंट किए दो plays in a most professional manner, एक सबसे बढ़िया प्रोफेशनल मैनर जो हो सकता है उसके अंदर इन्होंने क्या किया, दो प्लेज को परफॉर्म किया। There Jotham Valley and the Forgotten Factor ran several shows, इनके ये जो दो शोज हैं जिनका नाम क्या है, जोथम Valley और द फॉरगॉटन फैक्टर। ये कई शो चले इनके, मतलब कि कई राउंड के अंदर ये जो है ये शो चले मद्रास के अंदर। And along with the other citizens of the city, और बहुत सारे जो सिटीजन्स हैं उनके ये, आ, उनके साथ में चला। लोगों ने क्या किया, इसको फॉलो किया काफी हद तक। The Gemini family of 600 saw the plays over and over again. ये जो जेमिनी फैमिली थी, जेमिनी स्टूडियो के जो सारे लोग थे, इन्होंने इसको, इस प्ले को क्या किया, ये 600 लोगों की जो फैमिली थी, इस प्ले को बार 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 देखा, इन प्लेस को। उसके बाद में the message of the plays were usually plain and simple. जो मैसेज थे इन प्लेज के, इन नाटकों के, वो प्लेन और सिंपल थे, कोई दिक्कत नहीं थी। Homilies, but the sets and costumes were first rate. लेकिन जो सेट था बढ़िया बनाया हुआ और जो कॉस्ट्यूम था वो फर्स्ट रेट था, मतलब बढ़िया कमाल का था। मतलब जी भाई, जो प्ले के अंदर जो चीज होती है, जो अपना कंटेंट होता है, वो इतना कोई खास नहीं था, वो प्लेन और सिंपल से ही था। लेकिन जो उन्होंने कॉस्ट्यूम्स और पहने हुए थे और जो सेट उन्होंने तैयार किया था वो फर्स्ट ग्रेड था, एकदम बढ़िया मस्त था एकदम। अगला, Madras and the Tamil drama community terribly impressed, and for some years almost all Tamil plays had a scene of sunrise and sunset in the manner of Jotham Valley with a bare stage, a white background curtain and a tune played on the flute. I guess आपको बात समझ में आ गई होगी, लेकिन फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ। मद्रास और, अ, तमिल जो drama community, they were terribly impressed and for some years बहुत बुरी तरह इंप्रेस हो गए थे ये लोग, मतलब ज्यादा ही इंप्रेस हो गए थे, टेरिबली इंप्रेस कर दिया हो गया। और कोई कई सालों तक, for some years, almost all Tamil plays, लगभग सारे तमिल प्लेज के अंदर क्या होता था, एक सीन होता था सनराइज का और सनसेट का, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे जोथम वैली में होता था, खाली स्टेज के साथ में, अ वाइट बैकग्राउंड कर्टेन, जिसमें वाइट बैकग्राउंड में कर्टेन यानी पर्दा होता था, and a tune played on the flute, और फ्लूट यानी बांसुरी पे एक ट्यून। अब मेरे को लग रहा है आप लोगों ने इसको इमेजिन भी कर लिया होगा कि ट्यून बज रही है बांसुरी पे, यानी कि बांसुरी पे ट्यून बजाई जा रही है, पीछे वाइट बैकग्राउंड है खाली, और सनराइज और सनसेट दिखाया जा रहा है। और खाली के लिए बच्चों मैंने बेयर के लिए खाली स्टेज बोला था, अब ये ध्यान रखें, बेयर का जो एक अर्थ है, वैसे बेयर का अर्थ जो होता है वो अनकवर्ड होता है। जैसे ये मेरे जो हाथ हैं ये बेयर हैंड्स हैं, है ना, दे आर नॉट कवर्ड, तो इनको बेयर हैंड्स कहा जाता है। ये ऐसे अगर मैं इनको ग्लव्स पहन लूंगा तो they will not be bare hands, ठीक है। आइए बढ़ते हैं आगे। बाकी बेयर का यहाँ पे स्टेज के सेंस में जो अर्थ हो जाएगा वो खाली हो जाएगा। आगे देखते हैं, it was some years later that I learned that the MRA was a kind of counter movement to international communism, and the big bosses of Madras like Mr. Vasan simply played into their hands. तो क्या कहा जा रहा है जी, कुछ सालों बाद में ये काम हुआ कि पता लगा कि जो एमआरए है, एमआरए क्या है भाई? मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी। ये जो एमआरए है ये एक तरह का काउंटर मूवमेंट था इसकी तरफ जी, इंटरनेशनल कम्युनिज्म के। इंटरनेशनल कम्युनिज्म जो होता है उसके खिलाफ काउंटर मूवमेंट था, उसके सामने की मूवमेंट था, यानी उसके खिलाफ एक चीज थी। And the big bosses of Madras, और जो मद्रास के जो बड़े-बड़े बॉस थे जैसे मिस्टर वासन, इनको सिंपली क्या कर दिया गया भैया, इनको सिंपली धोखा दे दिया गया। प्ले मतलब यहाँ पे जो है इनके साथ में खेल कर दिया गया, इनको धोखा दे दिया गया इनटू देयर हैंड्स, उनके हाथों बस वो यूज हो गए एक तरीके से। I am not sure however, मैं बाकी श्योर नहीं हूँ इस चीज को लेके, that this was indeed the case, कि ऐसा ही केस था for the unchangeable aspects of these big bosses. देखिए ये जो हमारे बिग बॉसेस हैं इनके जो पहलू है वो चेंज होते रहते हैं और हमको खुद भी नहीं पता होता है कि क्या एक्चुअल में इनके दिमाग में बात चल रही है। तो क्या पता वो इसको सपोर्ट ही करते हो, या फिर क्या पता ये उनके द्वारा खेल दिए गए हो, या फिर उनके द्वारा धोखा दे दिया गया है। And their enterprise remained the same, और उनके जो काम वाम भी होते हैं वो सारे क्या होते हैं, सेम ही रहते हैं। एमआरए और नॉन एमआरए, एमआरए हो या ना हो, इंटरनेशनल कम्युनिज्म और no international communism, international communism हो या फिर ना हो। The staff of the Gemini Studios had a nice time hosting 200 people of all hues and sizes. भाई एक चीज की इनको बहुत खुशी की थी कि जो जेमिनी स्टूडियोज का स्टाफ था उसको बहुत मजा आया 200 लोगों की जो भीड़ थी उसको होस्ट करने में, बहुत खुश थे। जिस भी तरह के ऑल ह्यूज एंड साइजेस, मतलब हर तरह के हर टाइप के जो है लोग वहाँ पे थे, और वो दो दो सौ लोग यहाँ पे जो है उनको होस्ट करने का मौका मिला। ऑफ एटलीस्ट 20 नेशनलिटीज, जिसमें कम से कम 20 नेशनलिटी के लोग थे, यानी कि 20 अलग-अलग देशों के जो लोग हैं वो कम से कम वहाँ पर थे। तो 200 लोगों में बीस, बीस, अ, बीस नेशनलिटीज के लोग थे। इस चीज को लेके वो बहुत खुश थे, ये बताना चाह रहे हैं। It was such a change from the usual collection of crowd players waiting to be slapped with thick layers of makeup, याद है लास्ट स्टार्ट वाली बात, by the office boy in the makeup department. ये एक बहुत बड़ा, मतलब बहुत बड़ा तो नहीं कहेंगे, एक अच्छा खासा चेंज था। It was such a change. जो यूजुअल कलेक्शन होता था क्राउड प्लेयर्स का, जिनको वेट, जो वेट करते रहते थे कि उनके मुंह पे ये जो थिक लेयर्स ऑफ मेकअप है वो थोपा जाए, इसके द्वारा ऑफिस बॉय के द्वारा मेकअप डिपार्टमेंट के, इससे एक चेंज हमको देखने को मिला इन दो प्लेस के अंदर। ये हमारे जो अशोका मित्रा है वो कहना चाह रहे हैं। अ फ्यू मंथ्स लेटर, कुछ महीनों बाद, The telephone lines of the big bosses of Madras buzzed. कुछ महीनों बाद में टेलीफोन लाइंस जो है वो बिग बॉसेस की वो बज हुई, मतलब बजी। And once again we at Gemini Studios cleared a whole shooting stage. और फिर से हम जो ये जो जेमिनी स्टूडियोज के जो लोग थे उन्होंने क्या किया, एक होल शूटिंग स्टेज जो है वो क्या कर दिया, साफ कर दिया, टू वेलकम अनदर विजिटर, एक और नए विजिटर को वेलकम करने के लिए। All they said was that he was a poet. जो भाई और कुछ नहीं बताया उन्होंने, बस इतना बताया कि वो एक पोएट था। कहाँ से जी? From England. Okay, the only poets from England the simple Gemini staff knew, जो थोड़े बहुत पोएट्स, अ, इंग्लैंड से आने वाले थे और जिनको, अ, सिंपल जेमिनी स्टाफ जानता था और हर्ड ऑफ या जिनके बारे में सुना था, वर वर्ड्सवर्थ, सिर्फ वर्ड्सवर्थ के बारे में सुना था और टेनिसन के बारे में सुना था। The more literate ones knew of Keats, और, और जो थोड़े से पढ़े लिखे थे, मोर लिटरेट मतलब वही जेमिनी स्टाफ के अंदर जो और पढ़े लिखे थे, उनको कीट्स के बारे में पता था, शैली के बारे में पता था और बायरन के बारे में। And one or two might have faintly come to know, और एक दो जो है उनको शायद थोड़ा बहुत, फेंटली मतलब बहुत धुंधला धुंधला सा, कम टू नो मतलब पता चला है, of someone by the name of Eliot, थोड़ा बहुत जो है वो एलियट को भी जानते थे। Who was the poet visiting the Gemini Studios now? क्या वो था जो अब जेमिनी, जेमिनी स्टूडियो को क्या कर रहा था, विजिट कर रहा था? आइए तो आइए देखते हैं आगे। He is not a poet, वो पोएट नहीं है, he is an editor, वो एक एडिटर है। That's why the boss is giving him a big reception. वो एक पोएट नहीं है, वो एक एडिटर है और इसलिए बॉस जो है उसको एक बड़ा रिसेप्शन दे रहे हैं। Vasan was also the editor of the popular Tamil weekly Anand Vikatan. Vasan जो थे, जो भाई बॉस हैं, वो भी एक क्या थे, एडिटर थे एक पॉपुलर तमिल वीकली। वीकली का अर्थ बच्चों हो गया कि एक जो वीकली कोई किताब वगैरह या फिर मान लीजिए कोई मैगजीन आती है, उसकी बात यहाँ की जाती है, जिसका नाम क्या है, आनंद विकेतन। ठीक है। He wasn't the editor of any of the known names of British publication in Madras. वो किसी जो जाने पहचाने जो नाम थे ब्रिटिश पब्लिकेशन के मद्रास के अंदर, उनका editor, that is those known at the Gemini Studio. इसलिए जो भी नोन लोग थे जो जेमिनी स्टूडियोज के लिए जो नोन थे इस तरह के, since the top man of the Hindu were taking the initiative, क्योंकि जो टॉप मैन थे हिंदू कम्युनिटी के इनिशिएटिव ले रहे थे, surmise was that the poet was the editor of a daily. इसलिए एक जो, अ, बात फैली हुई थी वो ये थी कि जरूर ये जो, अ, पोएट है वो क्या है, एक एडिटर है एक डेली का, यानी कि यही न्यूज़पेपर मैगजीन वगैरह का।
But not from the Manchester Guardian और लंदन टाइम्स। लेकिन वो कोई मैनचेस्टर गार्डियन जैसी पब्लिकेशन या लंदन टाइम्स जैसी पब्लिकेशन का एडिटर नहीं था। दैट वाज ऑल, बस इतनी सी बात है। That even the most well informed among us knew, बस इतना ही जानते थे हम में से जो सबसे ज़्यादा इन्फॉर्म्ड था वो भी इतना ही जानता था बस। चलिए तो भाई ये पर्सन कौन है इसके बारे में देख लेंगे अभी। At last around four in the afternoon, और फाइनली चार बजे आफ्टरनून में पोएट और द एडिटर अराइव, जो पोएट या जो एडिटर थे वो पहुंचे। He was a tall man, tall थे, very English, very serious and of course very unknown to all of us. बहुत सीरियस थे, बहुत इंग्लिश थे का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, जो इंग्लैंड के लोग जिस तरह के हुआ करते थे उस तरह के इनके हाव भाव थे, और बहुत सीरियस थे और बहुत ही हमारे लिए अननोन थे, यानी हम नहीं जानते थे उनको। Battling with half a dozen pedestal fans on the shooting stage, तो क्या कर रहे थे, जो ज्यादातर जो पेडेस्टल फैंस थे उनके साथ में बैटल कर रहे हैं, उनको दूर भगा रहे हैं, उनसे लड़ रहे हैं। The boss read out a long speech, उनको दूर हटाते हटाते बॉस ने क्या किया, एक लंबी स्पीच दी गई। It was obvious that he too knew precious little about the poet और द एडिटर. ये भी ऑब्वियस दिख रहा था, ये चीज क्लियर हो रखी थी कि उनको भी कोई बहुत ज्यादा कुछ नहीं पता था, लिटिल नहीं पता था उनके बारे में, कोई जो पोएट और एडिटर थे। The speech was all in most general terms, जो स्पीच थी वही जनरल टर्म्स रख रखी थी, वो तो बहुत ही महान है, बहुत ही अच्छे हैं, ये वो, मतलब कोई कमाल की चीज़ जो उनके बारे में ऐसी हो जो उनसे अलग हो या फिर उनको यूनिक बनाती हो, कुछ उन्होंने ऐसी बोली नहीं। एंड, uh, फिर आगे क्या हो गया, done terms, but here and there it was peppered, ये जो चीज़ है जैसे तैसे करके क्या कर दी गई, बोल दी गई। With words like freedom and democracy, words और मतलब फ्रीडम और डेमोक्रेसी, आज़ादी और, और भाई क्या कहते हैं और डेमोक्रेसी जैसे शब्दों को यूज करके स्पीच जैसे तैसे करके उन्होंने बोल दी। देन द पोएट स्पोक, और उसके बाद में वो जो पोएट है वो बोले, he couldn't have addressed a more dazed and silent audience. उन्होंने शायद आज तक इतनी चुप जो ऑडियंस है वो कभी एड्रेस की ही नहीं होगी, यानी उसका संबोधन किया ही नहीं होगा या फिर बात की ही नहीं होगी ऐसी ऑडियंस के साथ। No one knew what he was talking about and his accent defeated any attempt to understand what he was saying. किसी को नहीं पता था वो किस बारे में बात कर रहा है, और उसकी जो एक्सेंट थी वो किसी भी बंदे को हरा दे रही थी। <laughs> मतलब कि उसकी जो एक्सेंट थी वो इतनी मुश्किल थी समझने में कि भाई कोई भी नहीं समझ पा रहा था कि वो बोलना क्या चाह रहा है। The whole thing lasted about an hour, और ये जो पूरी चीज है ये एक घंटे तक चली। ठीक है जी, लास्ट का तो था किसी एक्शन का चलना या किसी चीज का चलना, ठीक है ना, ये पूरी चीज एक घंटे तक चली।
Then the poet left, और उसके बाद में पोएट जो है वो चले गए। And we all dispersed in utter bafflement, और हम सारे जो है वो बेफलमेंट का अर्थ होता है कंफ्यूजन बच्चों, कंफ्यूजन में इधर उधर फिर घूमने लग गए, इधर उधर क्या था, व्हाट आर वी डूइंग, और सोचने लगे कि हम क्या कर रहे हैं। What is an English poet doing in a film studio which makes Tamil films for the simplest sort of people. एक इंग्लिश पोएट एक तमिल स्टूडियो, एक फिल्म स्टूडियो में क्या कर रहा है जो तमिल फिल्म्स बनाता है, और जो सिंपलेस्ट सॉर्ट ऑफ पीपल, एकदम सिंपल लोग जो होते हैं उनके लिए तमिल फिल्म बनाता है, उस स्टूडियो के अंदर एक इंग्लिश मैन कर रहा था, इंग्लिश पोएट क्या कर रहा था। People whose lives, uh, least afforded them the possibility of cultivating a taste for English poetry. तो ऐसे लोग जिनके लिए इंग्लिश की पोएट्री का कोई मतलब ही नहीं है, उनको ये टेस्ट ऑफ इंग्लिश पोएट्री क्यों दिया जा रहा है। The poet looked very baffled too. वो जो पोएट था वो भी कुछ हद तक थोड़ा सा कंफ्यूज्ड ही था। बेफल्ड का बच्चों क्या होता है, कंफ्यूज। और he too must have felt the sheer incongruity of his talk about the thrills and travails of an English poet. क्योंकि उसको भी लगा होगा कि ये जो मैं अपने क्या कहते हैं अपना ये जो मैं काम वाम करता हूँ इंग्लिश पोएट के तौर पे, जो उसकी लाइफ रहती है, उसके जो थ्रिल्स हैं, एक्सपीरियंस हैं, तो काम वगैरह वो करता है, जो उसके एक्सपीरियंसेस हैं, उसको लेके इन लोगों को क्या ही पता होगा और कौन सा इनको भाई जानकारी है इन सब चीज़ों की, तो वो बताते टाइम भी उसको बड़ा अजीब सा ही लग रहा होगा। ही, sorry, his visit remained an unexplained mystery. उसकी विजिट हो गई, हम सब कंफ्यूज हो गए, वो भी कंफ्यूज हो गया, वो चला गया, और ये जो सारी चीजें हैं ये अभी भी एक अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री है, किसी को कुछ नहीं पता ये क्यों हुआ था। यहाँ पे अशोका मित्र नहीं बताना चाह रहे हैं कि इस स्टूडियो के अंदर पता नहीं क्या-क्या हो जाता था। अब ये भी एक उन्होंने देखो कहानी इसके अंदर कर दी जिसका कोई सेंस नहीं है, कोई मतलब नहीं है, लेकिन कहानी उन्होंने बताई है क्योंकि ऐसा कुछ भी हो जाता था जिसके बारे में कुछ पता ही नहीं चलता था, कोई सेंस ही नहीं है। तो हम भी जो अंडर के लोग हैं हमें भी नहीं पता, इवन जो वासन है, जो बॉस है, वो भी एक ऐसे तरीके से, अ, क्या कहते हैं इस पूरी, अ, यहाँ पे स्पीच दे रहे हैं, उनको वेलकम वगैरह कर रहे हैं, लेकिन क्यों कर रहे हैं और सब खुद उनको भी पूरी चीज़ पता नहीं है, इसलिए बहुत ही अननोन सा ये एक्सपीरियंस जो है वो हुआ स्टूडियो में। इससे हम ये बताना चाहते हैं जेमिनी स्टूडियो में कुछ भी होता था। The great prose writers of the world may not admit it. तो बहुत महान प्रोज राइटर्स हैं दुनिया के, वो शायद इस चीज़ को एडमिट ना करें, but my conviction grows stronger day after day that prose writing is not and can not be the true pursuit of a genius. वो शायद मेरे साथ में एडमिट नहीं करेंगे, लेकिन मुझे लगता है और मेरा जो कन्विक्शन है इस चीज़ को लेके वो रोज क्या हो रहा है, स्ट्रांग हो रहा है कि जो प्रोज राइटिंग है और प्रोज राइटिंग जो है वो एक जीनियस के लिए रास्ता नहीं हो सकती। एक ट्रू जीनियस अगर किसी को बनना है तो वो प्रोज राइटिंग उसको नहीं करनी चाहिए, ये वो बोलना। It is for the patient, persistent, persevering drudge with a heart so shrunken that nothing can break it. ये कह रहा है कि ये जो चीज है एक ऐसे इंसान के लिए है तो क्या है, पेशेंट है, यानी कि इसमें धैर्य है, परसिस्टेंट है यानी लगातार क्या करता है, मेहनत करता है, परसिवरिंग है यानी कि लगा ही रहता है, वही इसमें भी परसिस्टेंट में सेम सी क्वालिटी है। ऐसा ड्रज है यानी ऐसा इंसान है जो लगा ही रहता है, टस से मस नहीं होने वाले जो इंसान होते हैं उसको ड्रज कहते हैं। और ऐसे दिल के साथ में है जो इतना डूबा हुआ है कि उसको कोई भी तोड़ नहीं सकता, तो बहुत ही कठोर इंसान के लिए ले दे के बात बोली। Rejection slips, rejection slips don't mean a thing to him. Rejection slips जो होती हैं उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता उनसे। ये ड्रज के बारे में कहा जाए जो टस से मस ना होने वाला इंसान है। He at once sets about making a fresh copy of the long prose piece. और उसने एक बार में क्या कर दिया जी, आ, एक फ्रेश कॉपी बना दी एक लॉन्ग प्रोज पीस की, and sets, sends it to the another editor enclosing postage, sorry, postages for the return of the manuscript. और उसने क्या कर दिया, इस चीज को एक दूसरे एडिटर को भेज दिया और एनक्लोज करते हुए किसी, आ, क्या चीज के साथ में, पोस्टेज के साथ में, for the return of the manuscript, वो जो मैन्युस्क्रिप्ट आई थी उसके रिटर्न के अंदर। It was for such people that the Hindu had published a tiny announcement in an insignificant corner of an unimportant page. भाई द हिंदू के एक अनइम्पोर्टेंट पेज के एक, अ, इनसिग्निफिकेंट यानी कि बहुत जो इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे कॉर्नर के अंदर एक अनाउंसमेंट आई थी उस चीज के लिए, उस जो द हिंदू ने ये जो पब्लिश की थी अनाउंसमेंट, उस चीज के लिए ये काम किया गया था। A short story contest organized by a British periodical by the name The Encounter. कोई एक द एनकाउंटर नाम से एक पीरियोडिकल था, किसकी तरफ से, ब्रिटिश लोगों की तरफ से। फिर से ये एक पब्लिकेशन टाइप की कोई चीज़ है, अब उनको बहुत ज़्यादा डीप इसमें नहीं जाना है, लेकिन ये चीज़, ये जो लोग हैं ये ऑर्गेनाइज कर रहे थे क्या, एक शॉर्ट स्टोरी कॉन्टेस्ट। कॉन्टेस्ट मतलब बच्चों, अ, एक कॉम्पिटिशन होता है। The Encounter wasn't a known, of course the Encounter wasn't a known commodity among the Gemini literati. और ऑफ कोर्स जो जेमिनी के हमारे जो पढ़े लिखे लोग थे उनके लिए द एनकाउंटर एक अनजान नाम था, उनको कुछ नहीं पता था इस बारे में। I wanted to get an idea of the periodical before I spent a considerable sum in postage sending a manuscript to England. कहा मैं पहले यार थोड़ा सा क्या आइडिया लेना चाहता था इस चीज का, इससे पहले कि मैं एक अच्छी खासी, कंसिडरेबल का मतलब हो गया अच्छी खासी सम, अच्छे खासी धनराशि जो है वो पोस्टेज में लगाऊं, तो कहाँ भेज रहा हूँ मैं मैन्युस्क्रिप्ट, इंग्लैंड भेज रहा हूँ। तो थोड़ा सा मैंने सोचा इस बारे में। In those days the British Council library had an entrance with no long winded sign boards. उस समय ब्रिटिश काउंसिल की जो लाइब्रेरी है उसकी एक एंट्रेंस थी जिसके अंदर विंडेड साइन बोर्ड्स नहीं हुआ करते थे, नोटिस नहीं हुआ करते थे। टू मेक यू फील, जो आपको फील करवा दे, you were sneaking into a forbidden area, कि आप एक फॉरबिडन एरिया यानी एक जहां पे आप नहीं जा सकते उस एरिया के अंदर जा रहे हैं। And there were copies of the Encounter lying about in various degrees of freshness. The Encounter की जो है वो कॉपीज इधर उधर फैली हुई थी, ऑलमोस्ट अनटच्ड बाय रीडर्स, जिनको लगभग रीडर्स ने टच किया ही नहीं था। When I read the editor's name, जब मैंने एडिटर के नाम को पढ़ा, I heard a bell ringing in my shrunken heart. और मैंने एक बेल मेरे दिमाग में, एक दिल में बजी, आ, क्या कहते हैं, जो मेरा बहुत ही डूबा हुआ हार्ट था। इसका अर्थ है कि बहुत ही एक सरप्राइजिंग चीज इनके साथ में हुई। It was the poet who had visited the Gemini Studios. ये वो पोएट था जिसने जेमिनी स्टूडियोज के अंदर क्या किया था, जो वो आया था वही ये पोएट था और इसका वो एडिटर था, इसका द आगे देखते हैं। I felt like I had found a long lost brother. मुझे ऐसा लगा कि मैंने कोई अपना पुराना भाई जो है वो वापस से पा लिया है। And I sang as I sealed the envelope, और मैंने गाया जैसे ही मैंने एनवेलप को क्या किया, सील किया। And wrote out his address, और उसका एड्रेस जो है मैंने लिखा। आई आगे की बात हो जाएगा। I felt that he too would be singing the same song at the same time. तो मेरे को ऐसा फील हुआ कि वो भी वही गाना गाएगा जो मैं गाना गाऊंगा। मतलब ये थोड़ा सा हवा में चले गए जी Ashokamitran ji. Long lost brothers of Indian films discover each other by singing the same song in the first reel. पहली रील के अंदर जो है पुराने जो भाई हैं, जो बिछड़े हुए भाई हैं, वो एक साथ में गाना गा रहे हैं जैसे ही वो मिल गए एक दूसरे के साथ में। दूसरी तरफ बंदा अंग्रेज है लेकिन इसको भी मजा आ रहा है, देखो आप। फिर क्या है, and in the final reel, और आखिरी जो हिस्सा होता है फिल्म का उसके अंदर क्या कर रहे हैं, वही सेम गाना वो गा रहे हैं। पहले वाले वाले में भी गा रहे हैं, फिर आखिरी वाले में भी गा रहे हैं। तो मतलब इन्होंने मूवी क्रिएट कर दी, देखो उसी तरह के लोग हैं तो वैसे बना दिया। स्टीफन स्पेंडर ये नाम है जी, Stephen, that was his name, ये था उनका नाम। क्या नाम था भाई? स्टीफन। अब स्टीफन स्पेंडर कौन थे? एन इंग्लिश पोएट एसेइस्ट, एक इंग्लिश पोएट एसेइस्ट थे, who concentrated on themes of social injustice. जो सोशल इनजस्टिस की जो थीम्स थी उन पे कॉन्सेंट्रेट करते थे, और क्लास स्ट्रगल जो है, यानी कि जो रिच और पुअर हो गए या फिर जो अपने यहाँ पे कास्ट सिस्टम था उसको लेकर क्या करते हैं, ये लिखते थे उसके स्ट्रगल पे, उसमें संघर्ष पे। एंड ईयर्स लेटर, और कई सालों बाद, and I was out of Gemini Studios, जब मैं जेमिनी स्टूडियोज से बाहर आया, and I had much time, जब मेरे पास में बहुत समय था, बट नॉट मच मनी, लेकिन बहुत ज़्यादा धन नहीं था। Anything at a reduced price attracted my attention, कोई भी चीज़ जिसकी प्राइस बहुत कम हुआ करती थी मेरी अटेंशन को क्या कर लेती थी, गैदर कर लेती थी। On the footpath in front of the Madras Mount Road post office, footpath पे Madras Mount Road post office के सामने फुटपाथ पे, there was a pile of brand new books, बिल्कुल नई किताबों की एक पाइल यानी कि एक ढेरी लगी हुई थी, फॉर फिफ्टी पैसे ईच, सिर्फ पचास पैसे में एक थी। Actually they were copies of the same book, असल में वो एक ही बुक की खूब सारी कॉपीज थी। An elegant paperback of American origin, एक बहुत ही कमाल का पेपर वर्क था अमेरिकन ओरिजिन का। Special low priced student edition, तो क्या था, स्टूडेंट एडिशन था, लो प्राइस यानी कि कम पैसों के अंदर। इस चीज को उन्होंने देखा है, ये देखते हैं आगे क्या होता है। In connection with the fiftieth anniversary of the Russian Revolution, भाई रशियन रेवोल्यूशन से कनेक्शन था इस चीज का। आई पेड फिफ्टी पैसे and picked up a copy of the book. क्या बोला जी, भाई रशियन कनेक्शन होने के कारण फिफ्टियथ एनिवर्सरी के साथ में मैंने पैसे दिए पचास पैसे और मैंने कॉपी जो है वो ले ली। द गॉड दैट फेल्ड, ये उस बुक का। Six eminent men of letters in six separate essays. देखो अलग-अलग चार लोग हैं और एमिनेंट का अर्थ हो गया बच्चों, एमिनेंट का अर्थ बहुत ही जाने माने, फेमस, फेमस लोग हैं of letters in six separate essay, और छह अलग-अलग ऐसे थे। डिस्क्राइब्ड देयर जर्नी, तो अलग-अलग छह ऐसे थे, उन्होंने उनकी जर्नी को एक्सप्रेस किया कम्युनिज्म, कम्युनिज्म के अंदर। एंड देयर डिसइल्यूजन्ड रिटर्न, और उनका जो बिल्कुल आप ऐसे कह दीजिए जिसके अंदर वो बिल्कुल बदहोश थे, उसमें से उस हालत में उनका जो रिटर्न था। Andre Gide, Richard Wright, Ignazio Silone, Arthur Koestler, Louis Fischer and Stephen Spender, ये वो नाम थे। Stephen Spender. Suddenly the book assumed tremendous significance, और अब अचानक से मुझे ये जो बुक है ये बहुत ही इंपॉर्टेंस की लगने लगी। Stephen Spender, the poet who had visited Gemini Studios, Stephen Spender जिसने जेमिनी स्टूडियोज को क्या किया था जी, विजिट किया था। In a moment I felt a dark chamber of my mind, Lit up by a hazy illumination. एक बार के लिए ऐसा लगा कि मेरे दिमाग के एक डार्क चैम्बर में, एक अंधेरे कमरे में जैसे एक बत्ती जग गई हो, एक दिया जल गया हो, ऐसा लगा। The reaction of, sorry, the reaction to Stephen Spender at Gemini Studios was no longer a mystery. अब जो रिएक्शन था स्टीफन स्पेंडर को लेके, अब वो कोई बड़ी मिस्ट्री नहीं रहा जो वहां पे रिएक्शन था जेमिनी स्टूडियोज के अंदर। कहने का अर्थ है कि पहले उस किसी को कुछ समझ नहीं आया था कि ये जो मिस्ट्री थी ये क्या हुई, लेकिन अब सब कुछ समझ में यहाँ पर आ रहा है। The boss of the Gemini Studios may not have much to do with Spender's poetry. कि स्पेंडर की जो पोएट्री है उसको लेके जो हमारे जेमिनी स्टूडियोज के बॉस थे वासन जी, उनको ज्यादा कुछ नहीं था उनको पोएट्री के साथ में, but not with his God that failed. लेकिन बिल्कुल उनका जो गॉड है जो फेल हो गया उसको लेके उनको बहुत ज्यादा क्या था, कोई उम्मीद थी वो जाने कि यहाँ पे क्या हुआ है। एंड्रे गाइड कौन थे? एक फ्रेंच राइटर थे, ह्यूमनिस्ट थे, मॉरलिस्ट थे, जिन्होंने नोबेल प्राइज जीता लिटरेचर के अंदर इन 1957। रिचर्ड राइट कौन थे? एक अमेरिकन राइटर थे जो अपनी नॉवल नेटिव सन और अपनी ऑटोबायोग्राफी ब्लैक बॉय के लिए जो है वो जाने। इग्नाजियो सिलोन कौन थे? एक इटालियन राइटर थे जो फाउंडर थे चीज के, फाउंडर मेंबर थे किस चीज के, इटालियन कम्युनिस्ट पार्टी के 1921 के अंदर, and is known for the book, और बुक के लिए जाने जाते हैं। कौन सी book? The God that failed, authored by him, उनके द्वारा ऑथर की गई। आर्थर कोस्लर का क्या मतलब है, कौन है ये? एक हंगरी के जन्मे ब्रिटिश नॉवलिस्ट थे, known for his novel Darkness at Noon, Darkness at Noon नाम से एक नॉवल है उसके लिए जाने जाते हैं। ठीक है जी, तो ये उनके बारे में आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया है जिनके भी नाम लिखे हुए थे। बच्चों ये था हमारा चैप्टर पोइट्स एंड पैनकेक्स। तो आपको I hope ये चैप्टर समझ में आया होगा। इसके अंदर हमने एक, आपको मैंने पहले ही बताया था, एक स्टोरी लाइन जो है वो आपको शायद देखने को इसमें नहीं, थोड़ी सी एक ऐसी अजीब सी स्टोरी है जिसके अंदर हम एक स्टोरी लाइन ढूंढने की कोशिश बहुत करते हैं, लेकिन कहाँ से कहानी कहाँ पहुंच जाती है अचानक से कुछ पता ही नहीं चलता। जिसमें पोइट्स का जो है यहाँ पे रेफरेंस दिया है और जेमिनी स्टूडियो को लेके जो है काफ़ी डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, जिसके अंदर आपको देखा होगा आपने कि वो मेकअप वाली जो चीज़ थी वो बार बार यहाँ पे क्या करी गई, मेंशन की गई। तो इस तरह के भी देखो वेग चैप्टर आते हैं अपने, और देखो जैसे अपने अंदर है, और इस तरह की जब चीज़ होती है ना, चेक किया जाता है कि एक, एक स्टूडेंट जो है उसका आप ऐसे कह सकते हैं कि जो फोकस है वो कितना अच्छा है, क्या वो इस तरह के एक वेग और मुश्किल से जो मुश्किल टेक्स्ट होता है उसको भी समझ के याद। बस this, that's all from my side. This, uh, कहते हैं, so that's all from my, uh, so that's all from my side, uh, in this session, dear students. Next session में हम देखेंगे कि इस चैप्टर के क्वेश्चंस किस तरह के आ सकते हैं और उनका आंसर जो है हमें कैसे देना है। ठीक है, नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, bye bye.